चलिए दोस्तों, अब पढ़ने वाले हम भारतीय राष्ट्रवाद के बारे में। तो राष्ट्रवाद जो है वो क्या है उसके बारे में हम यहाँ पे देखने वाले हैं। जो राष्ट्रवाद है उसका उद्भव कैसे हुआ, तो सारी चीज़ें हम यहाँ पे देखेंगे, उसके कारण क्या थे। अब देखिए, हमने इसके जस्ट पहले पढ़ा है अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह। तो जो विद्रोह क्यों हुआ था उसके बारे में हमने सारी चीज़ें जाने हैं। विद्रोह कोई एक घटना का परिणाम नहीं होता, ये पिछले सौ वर्षों से जो ब्रिटिश कंपनी के द्वारा जो प्रताड़ना दी जा रही थी या जो शोषण किया जा रहा था विभिन्न वर्गों का, उसके प्रति एक प्रकार से आक्रोश वहाँ व्यक्त किया गया था अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में। ठीक है, क्रांति भी बोल सकते हैं, विद्रोह भी बोल सकते हैं। हालांकि इसको जो है असफलता मिली, असफलता जो है तात्कालिक, मतलब एक प्रकार से देखें तो वर्तमान में असफलता मिली, परंतु इसका जो है दीर्घकालिक प्रभाव अगर देखें हम तो दीर्घकालिक प्रभाव के रूप में हम इसका परिणाम देख सकते हैं। इसका परिणाम ही निकलकर हमारे सामने आता है राष्ट्रवाद के रूप में। तो राष्ट्रवाद के रूप में जो भावना उत्पन्न हुई उसके बाद में हमको बहुत सारे राष्ट्रीय आंदोलन देखने को मिलते हैं। जो अंग्रेजी शासनकाल है, अंग्रेजी शासनकाल के अंतर्गत विभिन्न जो कारण थे उसमें भारतीय जनता में राष्ट्रीयता की भावना का उदय हुआ और ब्रिटिश शासन एवं जो विश्व था उसको एक प्रकार से प्रभावित करने वाली विभिन्न प्रकार की नवीन प्रवृत्तियां यहाँ हमको देखने को मिलती है। तथा साथ में अगर देखें तो भारतीय समाज में उत्पन्न हुई एवं विकसित हुई विभिन्न जो कारक थे, जो भी कारण थे, उनकी क्रिया प्रतिक्रिया के फलस्वरूप यहाँ पर राष्ट्रवाद का उदय हमको देखने को मिलता है। तो हम देख सकते हैं जैसे उन्नीसवीं शताब्दी की बात करें, उन्नीसवीं शताब्दी, तो 19वीं शताब्दी के उत्तरार्ध की अगर बात करें, उत्तरार्ध मतलब होता है जैसे कि मान लीजिए 1800 से 1900 के बीच का जो काल रहता है उसको हम क्या बोलते हैं, 19वीं शताब्दी बोलते हैं। तो जैसे बात करें हम अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के पश्चात अगर बात करें तो यहाँ पे अठारह सौ पचासी में क्या हुआ था, कांग्रेस की स्थापना हो गई थी। ठीक है, तो कांग्रेस जो थी एक प्रकार से आंदोलन फलस्वरूप हम देख सकते हैं, इसी के कारण जो भारत है उसको स्वतंत्रता प्राप्त होती है कांग्रेस के कारण ही। और इसी के पश्चात अगर देखें तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के पश्चात एक प्रकार से भारत में राष्ट्रीय चेतना की जो भावना है बहुत तेज़ी से विकसित हुई और इस राष्ट्रीय चेतना से उपजा जो राष्ट्रीय आंदोलन था, मतलब इसके पश्चात हमको बहुत सारे राष्ट्रीय आंदोलन देखने को मिलते हैं। तो अंततः जो भारत है उसको स्वतंत्रता यहाँ पर प्राप्त हो जाती है। तो भारतीय राष्ट्रवाद के उद्भव के लिए बहुत सारे कारण यहाँ पे जिम्मेदार है, तो उन्हीं कारण के बारे में हम यहाँ पे जानने वाले हैं विस्तार से। तो चलिए देख लेते हैं हम सबसे पहले कारण जो है, तो यहाँ देखिए आपको बहुत सारे कारण देखने को मिलेंगे, जैसे कि राजनीतिक कारण, राजनीतिक एकीकरण हुआ था, भेदभावपूर्ण नीति भारतीयों के प्रति, नस्लीय विभेद था भारतीयों के प्रति, आर्थिक शोषण किया जा रहा था भारतीयों का। इसके अलावा देखें तो हमको देखिए सामाजिक एवं धार्मिक सुधार आंदोलन थे कुछ, जैसे कि ब्रह्म समाज है, आर्य समाज, ये बहुत सारे सुधार आंदोलन हमको देखने को मिलते हैं। इसके अलावा यहाँ देख सकते हैं हम आधुनिक शिक्षा, प्रेस एवं साहित्य, इसके अलावा आधुनिक समाचार पत्र की बात करें, परिवहन तथा संचार के साधन, लॉर्ड लिटन की जो नीति थी उसके कारण भी यहाँ राष्ट्रवाद के जन्म के लिए एक प्रकार से हम देख सकते हैं राष्ट्रवाद के उदय का एक कारण बनता है। इल्बर्ट बिल विवाद था, साथ में बंगाल विभाजन, उसके अलावा देख सकते हैं हम राजनीतिक संस्थाओं का योगदान। तो ये सभी कारक यहाँ पे जिम्मेदार है किसके लिए, राष्ट्रवाद के उदय में। तो राष्ट्रवाद के उदय में जो सारे कारण उनको हम थोड़ा थोड़ा डिस्क्राइब कर लेते हैं ताकि आप जो है जब आंसर राइटिंग लिखोगे तो उनको आप समझा सको। तो चलिए सबसे पहले देख लेते हैं राजनीतिक एकीकरण। तो क्या हुआ था, जैसे अगर बात करें हम पूरा भारत की, ये मैं जो है भारत को एक प्रकार से मोटा मोटा बना देता हूँ, ठीक है, ये आप ज़्यादा इसके लिए लोड नहीं लेना। यहाँ अगर भारत की बात करें तो ये जो है, ठीक है, ये भारत बन गया। अब यहाँ भारत में देखिए बहुत सारे जो क्षेत्र थे, मतलब कुछ क्षेत्रों को अगर छोड़ दिया जाए तो पूरा जो कंप्लीट जो भारत था वो किसके कब्जे में था, वो था ब्रिटिश के कब्जे में, ठीक है। यहाँ पे किसका शासन हुआ करता था, ब्रिटिश सरकार का शासन हुआ करता था। तो यहाँ देखिए जितना भी क्षेत्र ब्रिटिश का था वहाँ के लिए अगर बात करें हम राजनीतिक एकीकरण की, तो सभी क्षेत्रों में जो कि ब्रिटिश शासन था तो एक समान प्रशासनिक एवं न्यायिक कानून यहाँ पर लागू किए जाते थे। तो इससे क्या हुआ, एक प्रकार से राजनीतिक एकता या राजनीतिक एकीकरण हुआ। तो फलस्वरूप हमको राष्ट्रीयता की भावना यहाँ पर जागृत होती हुई दिखती है, यानी कि राष्ट्रवाद का उदय यहाँ पर देखने को मिलता है। इसके अलावा देखें भेदभावपूर्ण नीति, तो भेदभावपूर्ण नीति कैसी थी, जो अंग्रेज़ थे, अंग्रेज़ों के द्वारा भारतीयों के लिए, मतलब भारतीयों के प्रति एक प्रकार से भेदभावपूर्ण नीति अपनाई जाती थी। जैसे कि अगर बात करें हम प्रशासनिक, इसके अलावा अगर बात करें न्यायिक, और जो सैनिक और जो नौकरियां थी, सैनिक और जो नौकरियां थी, यानी कि जो कुछ पद हुआ करते थे, तो यहाँ पे सभी जगह हमको देखने को क्या मिलती है, सारी चीज़ें, सारी जगह हमको भेदभावपूर्ण नीति देखने को मिलती है। तो फलस्वरूप जो भारतीय थे, भारतीयों के अंदर से एक प्रकार से सभी के लिए जिनके खिलाफ यहाँ भेदभावपूर्ण नीति अपनाई जा रही थी, तो उनके अंदर एक प्रकार से राष्ट्रवाद का उदय हमको देखने को मिलता है। फिर नस्ली विभेद की अगर बात करें तो अंग्रेजों के द्वारा हमेशा से मतलब जो भारतीय थे उनके साथ में ऊंच नीच का व्यवहार किया जाता था, यानी कि अंग्रेज अपने आप को ऊंची जाति का मानते थे और जो भारतीय थे, भारतीय लोगों को हमेशा नीची जाति का मानते थे, यानी कि उनको एक प्रकार से बहुत सारी चीज़ें जैसे कि प्रशासन, न्यायालय तथा सेना में भी एक प्रकार से नस्ली भेद हमको देखने को मिलता है, काफ़ी अपमान एवं घृणा की दृष्टि से इनको देखा जाता था। तो ये सारी जो भावना है यहाँ भी हमको देख सकते हैं राष्ट्रवाद का उदय का एक कारण देखने को मिलता है। इसके अलावा कुछ आर्थिक शोषण भी हम देख लेते हैं। तो आर्थिक शोषण के अंतर्गत आपको याद होगा भू राजस्व नीति, ठीक है, अंग्रेजों के द्वारा कौन सी नीति लाई गई थी, भू राजस्व नीति। भू राजस्व नीति के अंतर्गत आप देख सकते हैं तीन प्रकार की भू राजस्व व्यवस्था आई थी। कौन कौन सी, एक तो स्थायी बंदोबस्त थी, एक थी रैयतवाड़ी, उसके बाद हम देख सकते हैं एक थी महालवाड़ी। तो इन सभी जो व्यवस्था आई थी, इनके अलावा भी कुछ व्यवस्था थी अलग अलग क्षेत्रों में, तो इनके कारण हमको एक प्रकार से देखने को मिलता है विभिन्न वर्ग, जैसे कि आ, सबसे महत्वपूर्ण तो कृषक है, कृषक वर्ग का काफ़ी आर्थिक शोषण किया गया। तो ये सभी जो वर्ग थे इनके कारण यहाँ पे हम देख सकते हैं काफ़ी आर्थिक शोषण किया गया, भुखमरी आई, अकाल आया, शिल्प उद्योगों का यहाँ पे पतन देखने को मिलता है, धन निष्कासन का सिद्धांत भी हमने देखे थे, तो धन निष्कासन, ये सभी समस्याओं के समस्याओं का यहाँ पे जन्म हुआ। और साथ में ब्रिटिश जो है आर्थिक शोषण के कारण कृषक, साथ में जो जमींदार है, जमींदार हालांकि राजस्व वसूलते थे परंतु शोषण इनका भी होता था। इसके अलावा हम मजदूर देख सकते हैं, साथ में पूंजीपति वर्ग देख सकते हैं, बुद्धिजीवी, इन सभी का शोषण यहाँ पे देखने को मिला आर्थिक रूप से। तो इनके अंतर्गत, मतलब इन सभी लोगों के अंतर्गत ब्रिटिश गवर्नमेंट के खिलाफ यहाँ पे आक्रोश था, असंतोष, तीव्र असंतोष व्याप्त था। तो इसके कारण भी हमको इस असंतोष के कारण राष्ट्रवाद का उदय देखने को मिलता है। अब देख लेते हैं हम कुछ और अन्य कारण थे राष्ट्रवाद के उदय में, तो उनके बारे में भी हम यहाँ पर जान लेते हैं। जैसे सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन, तो आप देख सकते हैं जब हम अभी पुनर्जागरण पढ़ेंगे भारत के अंतर्गत तो उसमें हम ये सारी चीज़ें डिस्क्राइब करेंगे अच्छे से। तो जो राष्ट्रीय चेतना उसकी उत्पत्ति में सामाजिक और धार्मिक सुधार आंदोलन का यहाँ पर विशेष महत्व हमको देखने को मिलता है। तो कौन कौन सी चीज़ें थी, जैसे कि हम देखें राजा राम मोहन राय, राजा राम मोहन राय के द्वारा किसकी स्थापना की गई थी, ब्रह्म समाज की स्थापना की गई थी। तो यहाँ पे देखें तो इनका काफ़ी योगदान था। इसके अलावा हम बात करें दयानंद सरस्वती की, इनके द्वारा आर्य समाज की स्थापना की गई थी, दयानंद सरस्वती और स्वामी विवेकानंद, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट व्यक्ति थे। तो इन सभी ने एक प्रकार से भारतीय धर्म एवं संस्कृति की श्रेष्ठता का प्रतिपादन किया तथा जो आम जनता थी उसको यह भी बताया कि पश्चिमी सभ्यता व संस्कृति का अंधा न्यूनीकरण, मतलब जो एक प्रकार से जो पश्चिमी सभ्यता है उसको अंधे रूप से एक प्रकार के अपनाना अपनाना नहीं है। तो इस प्रकार से इनके द्वारा जागरण मतलब जागरण लाया गया और इन सुधारकों ने लोगों में आत्मसम्मान एवं राष्ट्र के प्रति प्रेम की भावना विकसित की। परिणाम स्वरूप राष्ट्रीयता की भावना यहाँ पर विकसित होती हुई हमको देखने को मिलती है। तो विभिन्न प्रकार के सामाजिक एवं धार्मिक सुधार आंदोलन भी यहाँ पर मुख्य कारक के रूप में सिद्ध हुए। इसके अलावा आधुनिक शिक्षा की बात करें तो आधुनिक शिक्षा के अंतर्गत यहाँ देखें अंग्रेजों ने भारत में अंग्रेजी शिक्षा का प्रसार किया था, परंतु ये जो प्रसार था अंग्रेजी का वो कैसा था, स्वार्थवश था। मतलब उनके खुद के स्वार्थ के लिए यहाँ पे अंग्रेजी शिक्षा का उन्होंने क्या किया था, प्रसार किया था। किन्होंने, अंग्रेजों ने। और 19वीं शताब्दी में अंग्रेजी जो शिक्षा थी उस वह पश्चात जो विचारधारा थी उसने भारतीयों को तर्कसंगत एवं विवेकपूर्ण दृष्टिकोण प्रदान किया। हालांकि देखिए मतलब यहाँ पे शिक्षा का जो प्रसार किया था किसने, अंग्रेजों ने स्वार्थवश किया था, परंतु उसी शिक्षा के परिणाम स्वरूप क्या हुआ, जो अंग्रेजी शिक्षा और पाश्चात्य विचारधारा उसमें भारतीयों को तर्कसंगत यानी कि एक प्रकार से लॉजिकल हो गए वो और तर्क तर्कसंगत हो गए और विवेकपूर्ण दृष्टिकोण उनके प्रदान किया। आधुनिक शिक्षा प्राप्त जो भारतीय थे उन्होंने एक प्रकार से देखें।
जो बर्क है, जेम्स मिल है, रूसो है, वाल्टेयर आदि के जो विचार है उनको भी पढ़ा। मतलब जो एक प्रकार से जो तर्क देते थे लोग, एक प्रकार से राजनीतिज्ञ थे या फिर हम बोल सकते हैं काफ़ी विद्वान लोग थे, इनके काफ़ी विचारों को पढ़ा और उन विचारों को पढ़ने के पश्चात हम देखें तो उनमें स्वतंत्रता, स्वशासन तथा राष्ट्रीयता की भावना विकास विकास हुई। मतलब जो विभिन्न विद्वानों का जो विचार था वो भी उनके द्वारा पढ़ा गया, तो उनके द्वारा एक प्रकार से हम देखें तो उनके मन में राष्ट्रीयता की भावना उत्पन्न यहाँ पर हो जाती है। साथ में हम देख सकते हैं प्रेस एवं साहित्य की, तो ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण यहाँ कारक सिद्ध होता है। तो यहाँ हम देखें भारतेंदु हरिश्चंद्र की बात कर लेते हैं। भारतेंदु हरिश्चंद्र की अगर बात करें तो इन्होंने अपने नाटक में देखें तो नाटक का नाम था भारत दुर्दशा, भारत दुर्दशा। तो इसमें भारत की दुर्दशा हेतु ये ब्रिटिश सरकार की नीतियों का उत्तरदायी माना जा माना गया। किसने? भारतीय हरिश जो भारतेंदु हरिश्चंद्र है उन्होंने अपने नाटक में मतलब भारत दुर्दशा में जो भारत की स्थिति थी जो वर्तमान, तो उन नीतियों मतलब एक प्रकार से ब्रिटिश सरकार की नीतियों के लिए नीतियों को उत्तरदायी माना है इन स्थिति के कारण यहाँ पे। और उसी प्रकार अगर देखें तो प्रताप नारायण मिश्र, बालकृष्ण भट्ट, बद्री नारायण चौधरी, बंकिम चंद्र चटर्जी, तो इनको तो आप जानते होंगे बंकिम चंद्र चटर्जी को। इन सभी की रचनाओं के कारण भी यहाँ पे देश प्रेम भावना का प्रचार प्रसार हुआ। तो ये प्रेस एवं साहित्य का भी एक प्रकार से मुख्य कारक के रूप में ये सिद्ध होता है राष्ट्रवाद के उदय में। फिर आधुनिक समाचार पत्र की अगर बात करें तो आधुनिक समाचार पत्र के अंतर्गत देखें तो जो राजा राम मोहन राय है, जिनको हमने अभी पढ़ा है, तो ये राजा राम मोहन राय, तो इनके द्वारा लिखित एक प्रकार से जो संवाद था, संवाद कौमुदी, ठीक है। और इसके अलावा एक और अखबार था मिरात उल अखबार, ये तो था किसका? राजा राम मोहन राय का। फिर हम देखें ईश्वर चंद्र विद्यासागर की अगर बात करें, ईश्वर चंद्र विद्यासागर, ईश्वरचंद्र विद्यासागर के द्वारा सोम प्रकाश मोतीलाल के द्वारा लिखित अमृत बाजार पत्रिका, बाल गंगाधर के द्वारा लिखित मराठा व केसरी जो पत्र थे, समाचार पत्र एक प्रकार से आदि ने ब्रिटिश नीतियों की आलोचना की और इसी के फलस्वरूप हमको राष्ट्रवाद का उदय देखने को मिलता है। तो जो आधुनिक समाचार पत्र थे इनकी भी काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका यहाँ पे देखने को मिलती है। फिर परिवहन तथा संचार, तो परिवहन संचार के अंतर्गत हम देख सकते हैं रेल का विकास हो गया था, मतलब रेल यहाँ पे विकास, रेल चालू हो गई थी। साथ में डाक व्यवस्था भी हमको देखने को मिलती है डलहौजी के काल में, तार, ये सभी हम देख मतलब ये देख सकते हैं कि सारी चीज़ें शुरू हो गई। तो इन साधनों के विकास ने भी भारत में एक प्रकार से राष्ट्रीयता की जड़ें हैं उनको मजबूत किया और इनके आगमन से एक प्रकार से भौगोलिक दूरी कम हुई। मतलब एक जो क्षेत्र था वो क्षेत्र के बीच में यहाँ पे आवागमन आसानी से किया जा सकता है, तो इनकी दूरी कैसी हो गई, इनकी दूरी कम देखने को मिलती है, मतलब आसानी से पहुँचा जा सकता था, इसलिए दूरी लोगों को कम लगती थी। तो जनता में निकटता आई और जिससे राष्ट्रीयता की भावना यहाँ पे बढ़ी, ठीक है।
इसके अलावा कुछ और कारण हमको देखने को मिलते हैं, जैसे कि लॉर्ड लिटन की जो नीति थी, लॉर्ड लिटन की नीति के अंतर्गत हम देख सकते हैं जो इसके कुछ कार्य जो थे प्रतिक्रियावादी थे। प्रतिक्रियावादी कार्य के अंतर्गत अगर देखें हम तो जैसे अकाल के समय यहाँ दिल्ली दरबार का आयोजन किया गया था, किसके द्वारा? लॉर्ड लिटन के समय ही। वर्नाकुलर प्रेस एक्ट द्वारा प्रेस पर प्रतिबंध लगा दिया गया था, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट के द्वारा प्रेस पर प्रतिबंध लगा दिया गया था, ठीक है, लॉर्ड लिटन के समय। इसके अलावा आर्म्स एक्ट मतलब जो हथियार वाला जो अधिनियम आया था, अस्त्र शस्त्र रखने की जो मनाही थी, आई सी एस मतलब जो सिविल सर्विस की परीक्षा थी उसकी आयु घटा दी गई, मतलब उन्नीस वर्ष कर दी गई। द्वितीय आंग्ल अफगान युद्ध हुआ था, उसके खर्च का जो भार था वो भारत को थोप दिया गया। तो ये सारी चीज़ें किसके काल में हुई थी? लॉर्ड लिटन के काल में। तो इसकी कुछ प्रतिक्रियावादी नीतियाँ थी, मतलब प्रतिक्रियावादी जो कार्य थे उसके खिलाफ भी हम देख सकते हैं राष्ट्रवाद का उदय हमको देखने को मिलता है, मतलब लोगों में राष्ट्रीयता की भावना पैदा हो जाती है। फिर इल्बर्ट बिल विवाद की अगर बात करें तो यहाँ हम देख सकते हैं जो वायसराय थे, वायसराय थे जिनका नाम था रिपन, ठीक है। रिपन के समय ये बिल पारित हुआ था जिसका नाम है इल्बर्ट बिल विवाद। तो यहाँ देख सकते हैं, देखिए इल्बर्ट बिल में जनपद सेवा के जो भारतीय जिला एवं सत्र न्यायाधीश थे उनको यूरोपीय न्यायाधीशों के बराबर शक्ति यहाँ प्रदान की गई थी, किंतु यूरोपीय लोगों की प्रतिक्रिया स्वरूप इस बिल को रद्द करना पड़ा। क्यों? क्योंकि जो यूरोपीय लोग थे उनको अगर सज़ा देना है तो भारतीय लोगों को, भारतीय जो न्यायाधीश है उनके द्वारा दिया जाना यहाँ पर इल्बर्ट बिल विवाद के, मतलब इल्बर्ट बिल जो था वो अगर पारित हो जाता तो क्या होता, जो भारत में यूरोपीय लोग थे उनका जो न्याय है वो भारत में ही किया जाएगा। परंतु लोगों के द्वारा ही कहा गया, यूरोपीय लोगों के द्वारा, कि यहाँ के जो लोग हैं वो हमारा न्याय कैसे कर सकते थे, हमारा न्याय कौन करेगा, हमारा न्याय यूरोपीय यानी कि ब्रिटेन में ही होगा। तो ये जो बिल था, बिल को यहाँ पे रद्द कर दिया गया और रद्द करना पड़ा। इसके कारण यहाँ देखिए भारतीयों को समझ में आ गया कि यूरोपीय लोगों के विशेष अधिकार का ये प्रश्न होगा और वहाँ उन्हें न्याय नहीं मिल सका। इस घटना ने भी राष्ट्रवाद के विकास में काफ़ी योगदान यहाँ पे दिया। फिर बंगाल विभाजन की बात करें तो बंगाल विभाजन हुआ था उन्नीस सौ पाँच में, ठीक है, जो हम आगे पढ़ेंगे, उन्नीस सौ पाँच में हुआ था। और ये किसके काल में हुआ था? लॉर्ड कर्जन के काल में। लॉर्ड कर्जन के काल में हुआ था, मतलब जो वायसराय कर्जन था उसके काल में हुआ था उन्नीस सौ पाँच में बंगाल विभाजन। और इसके विरोध के कारण भी भारतीयों में एक प्रकार से राष्ट्रीयता की भावना हमको देखने को मिलती है। फिर लास्ट बचा राजनीतिक संस्थाओं का योगदान। तो काफ़ी राजनीतिक संस्था हमको देखने को मिलती है, जैसे कि अगर बात करें हम land holder society, holder society की, तो ये अठारह सौ अड़तीस में हमको देखने को मिलती है। इसके अलावा अगर देखें इंडियन एसोसिएशन, इंडियन एसोसिएशन तो ये हमको देखने को मिलती है अठारह सौ छिहत्तर में। इसके अलावा बम्बई प्रेसिडेंसी एसोसिएशन, बम्बई प्रेसिडेंसी एसोसिएशन, ये इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना हुई थी अठारह सौ पचासी में। इसके अलावा मद्रास महाजन सभा, ये सभी जो थी हम देख सकते हैं, मद्रास महाजन सभा ये हुई थी अठारह सौ चौरासी में। तो ये सभी हमको देखने को मिलते हैं। राजनीतिक संगठन ने एक, एक प्रकार से ब्रिटिश नीतियों का विरोध किया और भारतीयों के मन में यहाँ पर भारत राष्ट्रीयता की भावना यहाँ पर उत्पन्न हुई। तो हमने ये सारे कारणों के बारे में जाना है एक एक करके, राजनीतिक कारण, सभी जो कारण थे उद्भव के। तो इस प्रकार से हमको राष्ट्र भारतीय राष्ट्रवाद का उदय देखने को मिलता है। तो हम अगर बात करें निष्कर्ष की, तो जो उपरोक्त सभी कारण है, मतलब जो हमने ऊपर पढ़े हैं, जैसे कि ये सभी कारण, उपरोक्त सभी कारण जो है एक प्रकार से भारतीय राष्ट्रवाद के लिए विकास में यहाँ पे योग्य माने जाते हैं, यानी कि सभी का योगदान यहाँ पे देखने को मिलता है भारतीय राष्ट्रवाद में। और इस राष्ट्रवाद की जो सर्वोच्च अभिव्यक्ति थी वो हम देख सकते हैं कांग्रेस की स्थापना। तो कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? अठारह सौ पचासी में, ठीक है, कांग्रेस की स्थापना हुई थी। और राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन के रूप में भी यहाँ पे हम देख सकते हैं जो राष्ट्रवाद है उसका उद्भव, और आगे कांग्रेस के नेतृत्व में जो राष्ट्रीय आंदोलन चलाया गया उसके कारण ही हमको भारत की स्वतंत्रता देखने को मिलती है। तो ये सारी चीज़ हमने देखे हैं राष्ट्रवाद के उपलक्ष्य में, ठीक है। ये सारी चीज़ आप समझ गए होंगे। अब हम आगे देखते हैं, इसी के अगले चरण की बात करें स्वतंत्रता आंदोलन की, तो यहाँ पे हमको जब कांग्रेस की स्थापना हो जाती है अठारह सौ पचासी में, तो अठारह सौ पचासी से लेकर उन्नीस सौ पाँच तक हमको एक चरण देखने को मिलता है कांग्रेसियों का, तो उसको हम बोलते हैं उदारवादी चरण। उदारवादी चरण को हम बोल सकते हैं नरमपंथी विचारधारा, एक प्रकार से हम बोल सकते हैं। नरमपंथी विचारधारा क्यों? तो इनका जो था हिंसा के बल पर ये काम नहीं करते थे, मतलब पत्र व्यवहार या फिर जो रिक्वेस्ट है उस प्रकार से ये काम करते थे। कौन? उदारवादी नेता। तो इसके कारण यहाँ पे हम देख सकते हैं इस चरण को उदारवादी चरण बोला गया। कब से कब तक? अठारह सौ पचासी से लेकर उन्नीस सौ पाँच तक, लगभग यहाँ देख सकते हैं हम, देखिए बीस वर्षों तक ये चला था, ठीक है। तो कांग्रेस की स्थापना यानी कि अठारह सौ पचासी से लेकर शुरुआत के जो बीस वर्ष थे वो किसके काल के रूप में जाने जाते हैं? नरमपंथी के रूप में हम उनको जान सकते हैं। इस दौर में हम देख सकते हैं कुछ प्रमुख नेता थे, जैसे अगर बात करें हम नेताओं की तो प्रमुख नेता कौन-कौन से थे, तो आप याद रख सकते हैं दादा भाई नौरोजी थे, तो इनको तो सभी जानते हैं। इसके अलावा कुछ और व्यक्ति थे जैसे कि फिरोज शाह मेहता, साथ में हम देख सकते हैं रनाडे, फिर उसके बाद हम देख सकते हैं गोपाल कृष्ण गोखले, उसके अलावा हम देख सकते हैं सुरेंद्र नाथ बनर्जी। ये सभी लोग जो थे ये प्रमुख नेता के रूप में थे और जिनको हम जानते हैं नरमपंथी के नाम से, यानी उदारवादी नेता हम एक प्रकार से इनको बोल सकते हैं। कांग्रेस के सभी नेता जो थे अधिकतर अंशकालिक राजनीतिक थे। अंशकालिक मतलब होता है पूर्णतः राजनीतिक नहीं थे, मतलब जैसे हम देखें तो समर्पित होकर राजनीति करें इस, इस प्रकार से इनको हम नेता नहीं बोल सकते, यानी अंशकालिक राजनीतिक थे तथा निजी जीवन में सफल एक प्रकार से पेशेवर थे, यानी एक प्रोफेशन, अपना खुद का एक प्रोफेशन था इनका। तो इसलिए यहाँ हम देख सकते हैं इनको उदारवादी चरण में इनको रखा गया है। और एक प्रकार से अगर देखें तो उद्देश्य क्या था, जो उदारवादी चरण है उनका उद्देश्य था जो ब्रिटिश शासन चल रहा है, ब्रिटिश जो गवर्नमेंट थी, तो ब्रिटिश शासन के अंतर्गत ही यहाँ पे हम देख सकते हैं इनका जो उद्देश्य था स्वराज की प्राप्ति था, स्वराज की प्राप्ति करना इनका मुख्य उद्देश्य था, जो भी उदारवादी उनका। इसके अलावा विचारधारा की अगर बात करें तो इनकी विचारधारा जैसे अगर बात करें किस विचारधारा के बल पर इनका जो स्वतंत्रता आंदोलन था, तो उनकी अगर बात करें तो ये अंग्रेज़ों के प्रति हिंसा का प्रयोग नहीं करते थे। तो अगर देखें हम तो इनका हथियार क्या था, एक प्रकार से ये न्यायप्रियता पर ज़्यादा भरोसा करते थे, ठीक है। साथ में क्रमिक सुधार, क्रमिक सुधार मतलब एकदम से सुधार नहीं चाहते थे, धीरे धीरे सुधार ये चाहते थे, ठीक है। और इसके अलावा शांतिपूर्ण ढंग से ये एक प्रकार से आंदोलन चाहते थे, शांतिपूर्ण, साथ में रक्तहीन, रक्तहीन मतलब हिंसा नहीं होनी चाहिए। तो ये सभी जो है एक प्रकार से न्यायप्रियता, क्रमिक सुधार, शांतिपूर्ण ढंग से और रक्तहीन तरीके से यहाँ पे ये मतलब इन साधनों पर विश्वास रखते थे। परिणाम स्वरूप उन्होंने विरोध हेतु एक प्रकार से संवैधानिक तरीका को भी अपनाया, संवैधानिक तरीकों को अपनाया, मतलब कानूनी तौर पर संवैधानिक तरीका को अपनाया विरोध करने के लिए। और उन्हें ब्रिटिश संसद पर पूर्ण विश्वास था, क्योंकि हम देखें तो ये इनका मानना था कि ब्रिटिश सरकार जिम्मेदार नहीं है, उनके जो व्यक्ति है मतलब जो काम कर रहे हैं यहाँ पे, जो भारत पर अधिकार जमाए हुए है, ठीक है, तो वो उनकी नीति जिम्मेदार है, ब्रिटिश गवर्नमेंट जिम्मेदार नहीं है। तो इनकी शिकायत केवल भारत में वायसराय तथा उसकी जो काउंसिल है, जो अब्रिटिश कानून है उसके खिलाफ थी। मतलब जो ब्रिटिश गवर्नमेंट तो इनके द्वारा देखी गई थी कि ब्रिटिश सरकार जो है काफ़ी ठीक है, वहाँ पर जो उनके द्वारा शासन किया जाता, परंतु भारत में इनको मतलब देखने को मिला कि जो ब्रिटिश थे वो अब्रिटिश इनको कहा गया, यानी कि अब्रिटिश कानून कहा गया, तो उसके खिलाफ इनका काम था। उन्हें राजनीतिक आंदोलन में भारतीय जनता की क्षमता पर विश्वास नहीं था। तो इस प्रकार से हम देखें इनकी विचारधारा। फिर कार्य पद्धति की अगर बात करें तो इनकी कार्य पद्धति क्या थी, एक प्रकार से अगर देखें तो यहाँ पे इनका जो कार्य करने का ढंग था वो प्रार्थना पत्र, एक प्रार्थना पत्रों के द्वारा ये अपनी मांग को प्रस्तुत करते थे। साथ में प्रतिवेदन, यानी कि हम बोल सकते हैं रिपोर्ट के माध्यम से, प्रतिवेदनों के माध्यम से। उसके अलावा स्मरण पत्र, स्मरण पत्र मतलब अगर कोई इनने रिक्वेस्ट भेजी है और अगर वो पूरी नहीं हो तो उसके लिए स्मरण पत्र भेजा जाता था फिर से। इसके अलावा शिष्टमंडल, शिष्टमंडल मतलब कुछ लोगों का समूह जो है ब्रिटिश को मतलब ब्रिटिशों के सामने अपनी जो है एक प्रकार से रिक्वेस्ट लेकर जाता था। साथ में कुछ सभाओं का आयोजन इनके द्वारा किया जाता था, भाषणबाजी। इस प्रकार से हम देखें तो इन सभी के माध्यम से अपनी मांगों को प्रस्तुत करते थे ब्रिटिशों के मध्य, मतलब ब्रिटिशों के सामने, और अपनी जो है एक प्रकार से कार्य पद्धति हम एक प्रकार से इनको बोल सकते हैं। तो ये हमने देखे उद्देश्य, विचारधारा और कार्य पद्धति। अब हम देख लेते हैं इनकी प्रमुख मांगे। तो मांगे एक प्रकार से देखें तो तीन भागों में हम बांट सकते हैं, संवैधानिक, प्रशासनिक और आर्थिक। ठीक है, संवैधानिक मांगों की अगर बात करें तो यहाँ पे इनके द्वारा भागीदारी में वृद्धि करने की बात की गई। किस चीज़ में? जो विधायिका होती थी, विधायिका मतलब हम बोल सकते हैं जो कानून बनाती है। ठीक है, तो विधायिका में जो भागीदारी है उसकी वृद्धि करने की इनके द्वारा बात की गई संवैधानिक स्तर पर। इसके अलावा जो वायसराय था, वायसराय की जो कार्यकारी काउंसिल थी, तो काउंसिल की अगर बात करें हम यहाँ पे, तो काउंसिल में दो भारतीय सदस्यों की नियुक्ति इनके द्वारा कहा गई थी। मतलब जो काउंसिल है जो कि वायसराय की हेल्प करने के लिए होती थी, तो उसकी काउंसिल में दो भारतीय जो सदस्य है उनकी नियुक्ति के लिए बात की गई थी। साथ में स्वशासन की बात करें तो यहाँ पे देखिए ब्रिटिश साम्राज्य के अधीन यहाँ पे स्वशासन का अधिकार दिया जाए, ये भी इनके द्वारा बात कही गई। तो ये संवैधानिक अधिकार हम देख सकते हैं, संवैधानिक मांगे इनके द्वारा मांगी गई थी। साथ में देखें प्रशासनिक, तो प्रशासनिक के अंतर्गत हमको देखने को मिलेगा जो सिविल सेवा है, सिविल सेवा का जो है भारतीयकरण किया जाए। यानी कि अभी तक क्या हो रहा था, अभी तक हो रहा था कि जो व्यक्ति है एक प्रकार से कहाँ जाता था पेपर देने, एग्ज़ाम देने, वो जाता था लंदन यानी कि ब्रिटेन जाता था और उन्हीं की भाषा में यहाँ पे एग्ज़ाम होता था। एग्ज़ाम कंडक्ट यहाँ पे भारत में नहीं होता था। तो इसी के लिए यहाँ पे बात कही गई थी कि प्रशासनिक मांग के अंतर्गत सिविल सेवा का भारतीयकरण किया जाए और जो आईसीएस की परीक्षा है वो इंग्लैंड एवं भारत में एक साथ उसका आयोजन किया जाए तथा सम्मिलित होने हेतु एक प्रकार से आयु सीमा बढ़ा दी जाए, क्योंकि आयु सीमा कम कर दी गई थी, उन्नीस वर्ष कर दी गई थी, इक्कीस से घटाकर, पहले तेईस वर्ष थी, फिर इक्कीस की गई, फिर उन्नीस करी गई। तो इस प्रकार सिविल सेवा के संबंध में प्रशासनिक मांग थी। फिर अगर बात करें तो यहाँ पृथक्करण की बात की गई है, किस किस की, जो न्यायपालिका है और साथ में कार्यपालिका, दोनों को अलग अलग सेपरेट करने की बात की गई, मतलब दोनों की शक्तियों को यहाँ पे पृथक किया जाए, ये बात कही गई। फिर शस्त्र अधिनियम आया था जिसके अंतर्गत भारतीयों को शस्त्र शस्त्र रखने की परमिशन नहीं थी, तो इसको भी एक प्रकार से समाप्त किया जाए, जो शस्त्र अधिनियम था उसको समाप्त किया जाए ताकि भारतीय अपनी रक्षा हेतु शस्त्र रख सके, शस्त्र रखने की अनुमति भारतीयों को दी जाए, इस प्रकार से ये मांग थी। फिर देखें नागरिक के अधिकार यानी कि नागरिकों के अधिकारों की यहाँ पे सुरक्षा की जाए या रक्षा की जाए, जैसे फंडामेंटल राइट होते हैं आज की डेट में, उसी प्रकार से यहाँ बात की गई थी प्रशासनिक मांग के अंतर्गत। फिर हम देख लेते हैं आर्थिक मतलब आर्थिक जो मांग थी उसके अंतर्गत। तो यहाँ देखिए आर्थिक मांग के अंतर्गत सबसे पहले भू राजस्व की बात करते हैं। तो भू राजस्व के अंतर्गत जो दर थी वो बहुत अधिक थी, तो उस दर को यहाँ पर कम किया जाए, ये इनके द्वारा मांग की गई। फिर जो स्थायी बंदोबस्त थी, तो स्थायी बंदोबस्त कुछ क्षेत्र में लागू थी, कुछ क्षेत्र मतलब हम बोल सकते हैं उन्नीस प्रतिशत ब्रिटिश शासन में लागू थी। तो इनकी मांग थी कि जो स्थायी बंदोबस्त है वो देश के अन्य भागों में भी अलग अलग जगह से सभी जगह यहाँ पर लागू की जाए, ये इनके द्वारा मांग की गई। फिर अगर बात करें हम तटकर की, तो जो भारतीय उद्योग थे, भारतीय उद्योगों के लिए जो सुरक्षा है, भारतीय औद्योगिक सुरक्षा के लिए यहाँ पर तटकर लगाए लगाया जाए, इस प्रकार से इनकी मांग थी। सैन्य व्यय की बात करें तो सैन्य व्यय में यहाँ पर कटौती की जाए, ये इनके द्वारा मांग की गई। और जो धन निकासी था, मतलब जो विदेशी जो मतलब जो ब्रिटिश गवर्नमेंट थी, ब्रिटिश कंपनी थी, वो अपने मतलब भारत देश से धन का अधिक निष्कासन किया जाता था, यानी कि यहाँ के धन को ले जाकर जो ब्रिटेन है वहाँ ले जा दिया जाता था। तो इस धन निकासी को भी कम किया जाए, इस प्रकार से इनके द्वारा मांग करी गई। तो तीन प्रकार की मांग हमने देखें, जो उदारवादी लोग थे उनके द्वारा संवैधानिक, प्रशासनिक और आर्थिक, सभी हमने यहाँ बात कर ली है, तो आप इनको लिखा देख सकते हैं, ठीक है, अलग अलग प्रकार से। फिर कुछ हम कमियाँ देख लेते हैं, यानी कि उदारवादी लोग थे उनकी कुछ सीमाएं हैं, आलोचना की गई तो उनके बारे में यहाँ जान लेते हैं। तो जो उदारवादी थे, उदारवादियों ने ब्रिटिश सरकार के वास्तविक स्वरूप को समझने में यहाँ पे असफल रहे। तो यहाँ हम देख सकते हैं, देखिए वास्तविक स्वरूप को वो समझ नहीं पाए, तो वास्तविक स्वरूप को नहीं समझ पाए, इसके कारण क्या हुआ, वो उनका जो उद्देश्य था, जो मुख्य फोकस रहना चाहिए था, वो फोकस ना रहकर और जो है अपने फोकस से भटकाव था एक प्रकार से। फिर शिक्षित वर्ग जो था, शिक्षित वर्ग तक एक प्रकार से सीमित था ये, ठीक है। तो हम देख सकते हैं जो आंदोलन था, यानी उदारवादियों का जो आंदोलन था, शिक्षित वर्ग तक सीमित रखा गया, मतलब आम जनता तक नहीं पहुंचा। तो हम देख सकते हैं जनता की ताकत को समझने में असफल रहे, क्योंकि जनता से ही हमको जो है एक प्रकार स्वतंत्रता मिलेगी, ये इनकी समझ में नहीं आया। तो ये कुछ सीमाएं हमको देखने को मिलती है। फिर कृषकों के बीच मजबूत आधार, यानी कि इन्होंने जो जमींदार थे, जमींदारों के हितों में स्थायी बंदोबस्त के विस्तार की मांग की, परंतु कृषकों की सुरक्षा हेतु काश्तकारी कानून की नहीं बात की, मतलब यहाँ पर किसानों के लिए हित में कोई बात नहीं कही गई। और यही कारण था कि उदारवादी जो थे कृषकों के बीच मजबूत आधार का निर्माण नहीं कर सके, ये हम देख सकते हैं। फिर नेक्स्ट कमियां जो है, नेक्स्ट जो सीमा हमको देखने को मिलती है, उदारवादियों में कुछ जो थे पूंजीपति वर्ग थे। तो पूंजीपति वर्ग के लोग थे और जिन्होंने कांग्रेस को एक प्रकार से मजदूर समर्थक रुख अपनाने का यहाँ पे रोका, मजदूर समर्थक रुख अपनाने के लिए यहाँ पर रोका, क्योंकि पूंजीपति वर्ग एक प्रकार से इसके खिलाफ थे। इन्होंने फैक्ट्री सुधारों का भी काफ़ी विरोध किया। तो इन सीमाओं के बाद अगर देखें तो हालांकि ये देखिए हम देख सकते हैं उदारवादी जो थे पूर्णतः असफल हो गए, हम इस प्रकार से नहीं बोल सकते। क्यों नहीं बोल सकते? क्योंकि जो सीमा थी उनके अलावा भी मतलब जो कमियां हैं, कमियों के अलावा इनकी कुछ उपलब्धियां भी है, तो उनको हम देखें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो चलिए अब बात कर लेते हैं उपलब्धियों की। तो उपलब्धियों के अंतर्गत हमको कुछ उपलब्धियां देखने को मिलती है, जैसे कि सबसे पहली उपलब्धि की अगर बात करें तो जो उदारवादी थे, उदारवादी उन्हें प्रारंभिक चरण में, प्रारंभिक चरण की अगर बात करें तो जनता जो थी राष्ट्रीय आंदोलन से परिचित इस प्रकार से कराया। मतलब पहले क्या था, पहले तो राष्ट्रीयता की भावना भी उद्भव नहीं होती, तो जैसे ही राष्ट्रवाद का उद्भव हुआ तो जो उदारवादी लोग थे उन्होंने जो आम जनता थी, आम जनता को राष्ट्रीयता की भावना या राष्ट्रीय आंदोलन से परिचित कराया। तो ये प्रमुख उपलब्धि हमको देखने को मिलती है। तो आगे ही हमको काम आती है, जिसके फलस्वरूप हमको स्वतंत्रता मतलब जो भारत है, भारत को स्वतंत्रता प्राप्त दिखती है यहाँ पे। फिर देखें तो यहाँ पे देखिए आर्थिक राष्ट्रवाद को इन्होंने जन्म दिया। मतलब क्या, जो ब्रिटिश शासन था, ब्रिटिश शासन के अंतर्गत शोषणकारी जो शोषणकारी स्वरूप था उसको प्रकाश में लाया। मतलब एक प्रकार से देखें तो काफ़ी दिनों से इनके द्वारा शोषण किया जा रहा था, कृषकों का, जमींदारों का, पूंजीपति वर्ग का, तो अलग अलग लोगों का, अलग अलग वर्ग का यहाँ पे शोषण किया जा रहा था। उस शोषण को यहाँ पे प्रकाश में लाने का काम उदारवादियों ने किया। तो उन्होंने धन निष्कासन का सिद्धांत भी यहाँ पे प्रस्तुत किया। तो हम सिंपल रूप में बोल सकते थे, मतलब सिंपल रूप में क्या बोल सकते हैं कि इन्होंने आर्थिक राष्ट्रवाद को जन्म दिया। और आगे राष्ट्रवादी जो आंदोलन था उसमें धन निकासी का सिद्धांत एक प्रमुख मुद्दा इनका बना रहा, मतलब कहीं भी हथियार के रूप में वो प्रयोग कर लेते थे इसका। फिर एक अगर बात करें हम तो इन्हीं के प्रयासों से अठारह सौ बयानवे में अठारह सौ बयानवे में इंडियन काउंसिल एक्ट ये पारित हुआ। इसके अलावा एक और देखें तो आईसीएस की परीक्षा थी, तो उसका आयोजन जो था दोनों जगह, मतलब एक प्रकार से भारत में भी और लंदन में भी दोनों जगह किया जाने लगा। तो इस संबंधी विधेयक को भी यहाँ पे पारित कर लिया गया। मतलब अब जो परीक्षा है, जो सिविल सर्विस की परीक्षा है, आ, पहले उसको आईसीएस के नाम से जानते थे, तो यहाँ पे ये लंदन में होती थी, परंतु अब इसके कारण यहाँ पे दोनों जगह होने लगी, यानी भारत में भी होगी और लंदन में भी होगी। तो इस प्रकार का बिल यहाँ पे पारित हो गया। फिर जो भारतीय व्यय थे उसकी जांच के लिए कमीशन यहाँ पे गठित किया गया, जिसका नाम था बेल्वी कमीशन। बेल्वी कमीशन का यहाँ पे गठन किया गया। किसके लिए? भारतीय व्यय की जांच के लिए यहाँ पे नियुक्ति की गई बेल्वी कमीशन की। साथ में उदारवादियों ने ही आगे के जो राष्ट्रीयवादी आंदोलन थे उसके हेतु एक प्रकार का आधार यहाँ पर निश्चित किया, यानी कि जो उग्रवादी आएंगे उग्रवादियों के लिए एक प्रकार से आधार ये समझ में आता है, जो शुरुआती बीस वर्ष थे। ठीक है, तो ये हमने देखे हैं मुख्य रूप से उपलब्धियाँ। अब अगर बात करें तो जो उदारवादी नेता थे उनमें नरमी क्यों, तो एक प्रकार से अगर क्वेश्चन आता है कि उदारवादी चरण में नरमी क्यों थी, तो इस प्रकार से आपको कुछ तर्क देना पड़ेगा कि उनके अंदर नरमी क्यों थी, मतलब पत्र व्यवहार, प्रतिवेदन इस प्रकार से क्यों अपनाते थे, हिंसा का उन्होंने प्रयोग क्यों नहीं किया, तो इसका आपको कारण बताना पड़ेगा। तो ठीक है, तो इसी के अंतर्गत हम देख लेते हैं। तो इसका उत्तर जो है प्रारंभिक जो थे, मतलब प्रारंभिक जो कांग्रेसी नेता थे उनकी सामाजिक संरचना एक प्रकार से उनमें निहित थी। तो सामाजिक संरचना को एक प्रकार से उत्तरदायी इनको माना जाता है। मतलब उदारवादी जो थे अंग्रेजी शिक्षा के प्रति एक प्रकार से अंग्रेजी शिक्षा के प्रति वो थे अंग्रेजी शिक्षा प्राप्त थे। तो वो अंग्रेजी शिक्षा प्राप्त करने कहाँ गए थे? लंदन गए थे, और मतलब ब्रिटेन। वहाँ उन्होंने ब्रिटिश का शासन देखा था, तो वो उसके प्रति एक प्रकार से वफादार हम बोल सकते हैं। तो अंग्रेजी शिक्षा प्राप्त व्यक्ति थे और परिणाम स्वरूप हम देखें तो उन्होंने अंग्रेजी शासन को नहीं बल्कि शासन मतलब उस शासन को दोषपूर्ण माना है जो अब्रिटिश थे। अब्रिटिश मतलब भारत में हम देख सकते हैं कंपनी का शासन था, तो जो ब्रिटिश सरकार थी, ब्रिटिश सरकार का सीधे शासन नहीं माना उन्होंने। यहाँ पे भारत में अब्रिटिश मतलब जो ब्रिटिश नहीं है उनका शासन माना है। तो उन्होंने इसकी आलोचना की है, अब्रिटिश शासन की, ना कि ब्रिटिश सरकार की आलोचना की है, ठीक है। तो यहाँ देखिए उदारवादी यह समझते थे कि भारत अभी भी एक प्रकार से देखें राष्ट्र बनने की प्रक्रिया में है, राष्ट्र बनने की प्रक्रिया में पहुंचा है, अर्थात एक प्रकार से हम देखें तो नया राष्ट्र यानी नवोदित राष्ट्र की अगर बात करें तो, और भारत के इस राष्ट्रीय स्वरूप को बहुत सावधानी से निखारने की ज़रूरत है, इनके द्वारा ये बात कही गई। मतलब अचानक से अगर स्वतंत्रता मिल जाती तो क्या लोगों को उसका जो है मतलब एक प्रकार से हम देखें सफलता मिल जाती, सफलता को भोगने के लिए उसकी मतलब जो है मेहनत से अगर सफलता मिलती है तो उस सफलता को एक प्रकार अच्छे से यूज़ किया जाता है, परंतु अगर आसानी से मिल जाए तो वो एक प्रकार से उसका मिसयूज़ करेंगे, दुरुपयोग करेंगे। तो इन लोगों का यही कहना था कि भारत एक नवोदित राष्ट्र है और इसको सावधानी से निखारना पड़ेगा, मतलब अगर स्वतंत्रता मिल जाती है तो उसको यूज़ नहीं किया जाएगा, उसका मिसयूज़ किया जाएगा, ठीक है। तो ये इनके द्वारा बात की गई। इसके अलावा आरंभिक जो राष्ट्रवादी थे उन्होंने अपनी राजनीतिक तथा जो आर्थिक मांगे हैं उनका निर्धारण इस बात को ध्यान में रखकर किया था कि भारतीय जनता को एक साझे मतलब शेयर रूप से हम देखें तो राजनीतिक आर्थिक कार्यक्रमों के आधार पर संगठित करने की आवश्यकता है। और यही कारण था कि उन्होंने कोई सामाजिक या धार्मिक मांग नहीं रखी, क्योंकि इससे जो है दूसरा वर्ग असंतोष हो सकता था। तो इस एक प्रकार से अगर देखें तो इनके अंतर्गत नरमी क्यों थी वो हमने देख ली है, तीन कारण हमने यहाँ पे जाने हैं। तो ये सारी चीज़ें आप यहाँ पे डिस्क्राइब कर सकते हैं। तो हम अब हम फाइनली देख लेते हैं मूल्यांकन, निष्कर्ष या समीक्षा हम इसको बोल सकते हैं, ठीक है। तो इसी के अंतर्गत देख लेते हैं हम, देखिए जो आलोचक है, हर चीज़ का हम देख सकते हैं कोई ना कोई आलोचना करता है, ठीक है। तो बहुत सारे आलोचक हुआ करते हैं, मतलब आलोचकों का विचार यहाँ पे है जो उदारवादी चरण था, उदारवादियों को अधिक सफलता यहाँ पे नहीं मिली, इनका ये कहना है आलोचकों के द्वारा। जिन मांगों को लेकर उन्होंने आंदोलन किए थे वो तो मांग पूरी नहीं हुई, ये भी यहाँ पे बात कही गई। और साथ ही उदारवादी जो था निम्न वर्गों का समर्थन प्राप्त नहीं कर सका, क्योंकि जो थे एक प्रकार से पूंजीपति वर्ग या फिर जमींदारी वर्ग जो थे ऊपरी लेवल पर, उन्हीं का यहाँ पर सहयोग देखने को मिलता है। जो जनता है, जनता की पावर को वो नहीं समझ सके, ठीक है। इसके अलावा मतलब हम अगर बोलें तो ये सारे कारण हमको देखिए एक प्रकार से असफल सिद्ध होता है, ठीक है, परंतु हम उसको असफल घोषित नहीं कर सकते, ये भी हम यहाँ बात कर सकते हैं, क्योंकि दोनों पक्ष हमको देखना पड़ेगा।
तो यहाँ देखिए तत्कालीन जो परिस्थितियाँ थी, तत्कालीन परिस्थितियों के अनुरूप हम इसको बोल सकते हैं। क्यों? क्योंकि हम हमने नहीं जाना था कि उस समय परिस्थितियाँ क्या थी, जो थे उस समय उन्हीं ने जाना था ये परिस्थिति। तो इसके कारण आलोचकों को हम एक प्रकार से साइड में रखकर अगर बोलें तो जो तात्कालीन परिस्थितियाँ थी उसके अनुरूप भी हम ये बोल सकते हैं कि उन्होंने ये कार्य किए थे। वे अपने आप में महत्वपूर्ण थे। उन्होंने जो भी मांगे रखी थी वो अगर देखें तो ये ब्रिटिश सरकार द्वारा मान ली गई होती, मतलब उस समय जो ब्रिटिश सरकार के सामने जो मांगे रखी गई थी अगर मांग मान ली गई होती ब्रिटिश सरकार के द्वारा तो ब्रिटिश शासन स्वयं ही समाप्त हो जाता, परंतु आ, नहीं हो सका, ये कोई दिक्कत नहीं यहाँ पे, परंतु आगे इसका फ़ायदा देखने को मिलता है। एक आधार के रूप में उन्होंने एक प्रकार से राष्ट्रीय भावना मतलब जो जनता के मन में है वो जागृत कर दी। और देखें हम तो मांगे पूरी नहीं हुई तो इससे एक प्रकार से देखें जनता को ब्रिटिश सरकार का वास्तविक स्वरूप सामने आया। जब देखिए ब्रिटिश सरकार जो भेदभावपूर्ण नीति अपनाती है वो सारी चीज़ें जनता के सामने आ गई और जनता में राष्ट्रीयता की जो भावना है उसका विकास हो गया। तो एक प्रकार से हम देखें मूल्यांकन तो हालांकि यहाँ देखिए पूरी मांगे जो मांगे रखी गई थी वो पूरी नहीं हुई है, ठीक है, निम्न वर्गों का समर्थन भी नहीं हुआ, तो हम एक प्रकार से इसको असफल घोषित नहीं कर सकते क्योंकि तत्कालीन परिस्थितियाँ उस समय जिम्मेदार रही होगी और इससे वास्तविक स्वरूप सामने आ गया ब्रिटिश सरकार का जनता के सामने और जनता के मन में राष्ट्रीयता की भावना यहाँ पर जागृत हो जाती है। तो ये हो गया कंप्लीट यहाँ पे उदारवादी चरण। उदारवादी चरण हमने देखा है शुरुआती बीस वर्ष, शुरुआती बीस वर्ष कब तक के, अठारह सौ पचासी से लेकर उन्नीस सौ पाँच तक के, ठीक है। अब इसके बाद अगर देखें तो ये एक प्रकार से दूसरा चरण इनका शुरू होता है। दूसरा चरण हम देख सकते हैं उग्रवादी चरण। तो उग्रवादी चरण के अंतर्गत हम देख सकते हैं उन्नीस सौ पाँच के पश्चात जो चरण था उसको क्या बोला जाता है, उग्रवादी चरण यहाँ पे बोला जाता है। तो उन्नीस से पाँच, उन्नीस सौ पाँच के पश्चात कांग्रेस में कुछ उग्रवादी यानी कि हम इनको देखिए ऊपर वाले क्या बोला जाता था, नरमपंथी, इनको बोला जाएगा गरमपंथी, इनको क्या बोला जाएगा, गरमपंथी नेता इनको बोला जाएगा। इन गरमपंथी नेता या एक्सट्रीमिस्ट हम बोल सकते हैं, ठीक है। तो एक्सट्रीमिस्ट जो नेता थे उनका उद्भव हुआ और प्रारंभिक उग्रवादी नेता जो थे मुख्य रूप से अगर देखें तो यहाँ देखिए हमको कुछ नेता देखने को मिलते हैं, जैसे कि लाल बाल पाल की जो तिकड़ी है वो आप तो जानते ही होंगे, यहाँ पे बाल गंगाधर तिलक, बाल गंगाधर तिलक। इसके अलावा अगर देखें तो बिपिन चंद्रपाल, बिपिन चंद्रपाल, इसके अलावा लाला लाजपत राय। तो ये तीन को तो आप जानते होंगे, लाल बाल पाल के नाम से ये जाने जाते हैं, लाल बाल पाल, लाला लाजपत राय, ये देख सकते हैं हम। और इसके अलावा एक और व्यक्ति थे जिनका नाम था अरविंदो घोष। तो हम बोल सकते हैं बाल गंगाधर तिलक, बिपिन चंद्रपाल, लाला लाजपत राय और अरविंदो घोष, ये प्रमुख नेता के रूप में शामिल थे उग्रवादी चरण में, यानी कि इनको हम गरमपंथी नेता भी बोल सकते हैं। तो उन्नीस सौ पाँच के पश्चात जो भी कांग्रेस का चरण आएगा उसमें हम देख सकते हैं उग्रवादी चरण हमको देखने को मिलता है। और इसके कुछ उदय के कारण थे, मतलब जो उग्रवादी चरण है उसका उदय कैसे हुआ, क्यों हुआ, वो सारी चीज़ हम यहाँ देखने वाले हैं। तो उसके कुछ कारण थे। तो ये देखिए आपके सामने सारे कारण यहाँ देखने को मिल रहा है, जैसे कि उदारवादी आंदोलन की असफलता। तो ऊपर जितना भी हमने उदारवादी आंदोलन देखा है उसमें जो मांगे रखी गई थी ब्रिटिश सरकार के द्वारा एक भी मांगे पूरी नहीं हुई, तो इसी के फलस्वरूप यहाँ पे इनके द्वारा कुछ दूसरा जो हथियार अपनाया गया, तो उसी के अंतर्गत जो परिवर्तन हुआ है उसमें हम उग्र उग्रवादी चरण इसको बोल सकते हैं। राजनीतिक यहाँ पे देखें तो ये आप इसको सुधार लीजिए, ये है राजनीतिक निराशा। ये राजनीतिक निराशा हम हम देखेंगे यहाँ पे कर्जन की प्रतिक्रियावादी नीति, ठीक है। इसके अलावा देखें तो यहाँ पे अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं का भी काफ़ी प्रभाव देखने को मिलता है। आत्मसम्मान एवं आत्म बलिदान का प्रसार हुआ, अकाल व प्लेग का प्रकोप, ये सारे कारण हमको देखने को मिलेंगे किसके उदय में, उग्रवादियों के उदय में। तो पहला देख लेते हैं हम उदारवादी आंदोलन की असफलता। तो यहाँ देखिए जो भी उदारवादी नेताओं के द्वारा जो भी नीति अपनाई गई थी, जो भी इनके द्वारा कार्य पद्धति अपनाई गई थी, कार्य पद्धति कौन कौन सी थी, प्रार्थना पत्र या फिर आवेदन निवेदन, ये सारी चीज़ इनके द्वारा अपनाई गई थी। तो इन्होंने देश की जनता तथा जो कांग्रेस है, कांग्रेस के खुद के अंदर एक प्रकार से असंतोष यहाँ पे व्याप्त कर दिया था, क्योंकि एक भी हम देख सकते हैं एक भी मांगे पूरी हुई थी क्या, नहीं हुई थी। तो यहाँ पे जो कोई भी मांग थी वो पूरी नहीं हुई, इसके कारण यहाँ पे भारतीय जो जनता थी और जो कांग्रेस, खुद कांग्रेस के अंदर यहाँ पे असंतोष पैदा कर दिया। और ब्रिटिश सरकार के द्वारा उदारवादियों की जो मांगे थी, उदारवादियों की मांगे के प्रति यहाँ पे अपनाई जाने वाली जो उपेक्षापूर्ण नीति थी, इसने कांग्रेस के युवा नेताओं के अंदर एक प्रकार से आंदोलन की भावना व्यक्त, आंदोलन की भावना को जागृत कर दिया। और इन युवा नेताओं की अगर बात करें तो उदारवादियों के तरीकों को एक प्रकार से इन्होंने क्या कहा है, राजनीतिक भिक्षावृत्ति कहा है। क्या कहा है, राजनीतिक भिक्षावृत्ति, मतलब एक प्रकार से इनके द्वारा भीख मांगी गई थी। राजनीतिक तर्क में ये बोला गया है जो उदारवादी नेता थे, युवा नेता, उनके द्वारा। और यहाँ ब्रिटिश सरकार से अपनी मांगे मनवाने हेतु कठोर तरीके अपनाने की आवश्यकता पर इन्होंने बल दिया है। तो ये उदारवादी आंदोलन की असफलता भी यहाँ मुख्य कारण होती है उग्रवादियों के उदय में। फिर देखते हैं राजनीतिक निराशा की। तो राजनीतिक निराशा के अंतर्गत हमको क्या देखने को मिलता है, जैसे कि हम अगर बात करें अठारह सौ बयानवे की, तो अठारह सौ बयानवे से लेकर अगर देखें उन्नीस सौ पाँच तक, तो इसके मध्य की अगर बात करें कुछ राजनीतिक घटना, जैसे कि अठारह सौ बयानवे में ही हमको देखने को मिलता है इंडियन काउंसिल एक्ट। तो इंडियन काउंसिल एक्ट आईसीए हम एक प्रकार शॉर्ट में इसको बोल सकते हैं। दूसरी चीज़ अगर बात करें हम अठारह सौ संतानवे की, तो अठारह सौ संतानवे में हमको तिलक, जो लोकमान्य तिलक थे, बाल गंगाधर तिलक को 18 माह की यहाँ पे कारावास देखने को मिलती है। तो इन सभी के कारण कांग्रेस के कुछ युवा नेता थे, उन मतलब युवा नेताओं ने उग्र राजनीति अपनाने हेतु एक प्रकार से उनके अंदर भावना व्यक्त हुई, ठीक है। तो ये राजनीतिक निराशा भी सामने आती है इसके उदय में। फिर राज जो करजन है, जो उस समय वायसराय था, तो वायसराय के जो कुछ कदम थे, प्रतिक्रियावादी नीति ये कुछ कार्य थे, उसके कारण भी यहाँ पे हमको उदय का एक प्रकार से उग्रवादियों को उदय के कारण सामने आता है। तो देखिए इसके अंतर्गत देख लेते हैं, इसने जो है काफ़ी जन विरोधी कार्य किए। किसने? कर्जन ने जन विरोधी कार्य किए, जन विरोधी कदम उठाए, जिससे भारतीयों की भावना को काफ़ी आहत ठेस पहुंची। उदाहरण के रूप में अगर देखें तो यहाँ पे 1899 की अगर बात करें, 1899 में इसने कलकत्ता नगर निगम जो था, भारतीय सदस्यों की संख्या यहाँ पर घटा दी। जो नगर निगम था उसमें जो भारतीय थे, भारतीयों की संख्या को क्या कर दिया, कम कर दिया। इसके अलावा 1903 की अगर बात करें तो 1903 में क्या हुआ, इंडियन का जो ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट आया था उससे प्रेस की स्वतंत्रता को भी सीमित कर दिया। यहाँ पे हम देख सकते हैं प्रेस की स्वतंत्रता को क्या घटा कर दिया, घटा दिया। 1904 में एक और एक्ट आया, 1904 में एक एक्ट आया Indian university act, Indian university act. तो इससे क्या हुआ, कलकत्ता विश्वविद्यालय पर सरकारी नियंत्रण स्थापित हो गया। यानी कि अब तक जो था भारतीय मतलब एक प्रकार से स्वतंत्र रूप से काम कर रहा था विश्वविद्यालय, परंतु अब सरकारी नियंत्रण वहाँ पर स्थापित हो गया। इसके अलावा एक और काम महत्वपूर्ण था इसका, मतलब विरोधी वाला, 1905 में यहाँ पे इसके द्वारा बंगाल विभाजन कर दिया गया। तो ये सारी चीज़ें हमको देख सकते हैं, ये सारे जो प्रतिक्रिया या जो भी इसके द्वारा जन विरोधी कदम उठाए गए थे, इसके फलस्वरूप भी हमको देखना को मिलता है यहाँ पे उग्रवादियों का उदय। ठीक है, फिर कुछ अंतर्राष्ट्रीय घटनाएं हमको देखने को मिलती है। अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं का प्रभाव प्रभाव भी उग्रवादियों के उद्भव के लिए यहाँ प्रमुख माना जाता है। जैसे कि अगर देखें हम अठारह सौ छियानवे की, तो अठारह सौ छियानवे में जो इथोपिया था, इथोपिया ने इटली को हराया था। अब इटली को हराया था, सिंपल सी बात है, देख सकते हैं यहाँ देखिए शक्ति का एहसास होने लगा, यानी शक्ति का जो है पावर पता चलने, जो पावर है उसका एक प्रकार से जो अपना बल है, जो व्यक्ति अपना बल है उसका यूज़ कैसे कर सकता है, दूसरे को कैसे हरा सकता है, इस चीज़ का यहाँ पता चला अठारह सौ छियानवे में। दूसरी चीज़ अगर बात करें अठारह सौ निन्यानवे की, तो यहाँ देखिए बोयर का जो युद्ध हुआ था, जिसमें कि हम देखें डच डच आई थी, डच जो कंपनी आई थी ब्रिटिश, मतलब जो नीदरलैंड से आई थी, ठीक है, उन्होंने यहाँ पे अंग्रेज़ों को मुंह तोड़ जवाब दिया था, ठीक है, अंग्रेज़ों को यहाँ पे हरा दिया था। तो ये भी यहाँ पे भारतीयों के लिए काफ़ी यहाँ पे प्रेरणा स्वरूप प्रदर्शित हुआ। इसके अलावा हम देखें 1905 की बात कर लेते हैं, तो यहाँ एक छोटे से एशियाई देश ने जापान, मतलब जो जापान था, जापान ने क्या करा, जापान ने एक विशाल यूरोपीय देश जो कि रूस था, रूस को पराजित कर दिया। तो इससे भी एक प्रकार से जो अपने बल है उसका एहसास हुआ भारतीयों को। तो भारतीयों में एक प्रकार से उत्साह और संचार की भावना यहाँ पे क्या हुई, आ, उसका प्रसार हुआ और उसमें संघर्ष हुआ एवं राष्ट्रीयता की भावना पैदा हुई। तो इसके कारण भी उग्रवादियों का यहाँ पे जो है मतलब उद्भव देखने को मिलता है। फिर बात करें आत्मसम्मान एवं आत्म बलिदान का प्रसार, तो यहाँ देखिए कुछ जो पुनर्जागरण के काल में मतलब कुछ व्यक्ति आए थे, जैसे कि स्वामी विवेकानंद की बात कर लेते हैं।
स्वामी विवेकानंद, इसके अलावा बात करें दयानंद सरस्वती की, इसके अलावा अरविंदो घोष। और तिलक। ये सभी जो राष्ट्रवादी थे, राष्ट्रवादी जो थे, उन्होंने भारतीयों को आत्मसम्मान व आत्मबलिदान हेतु प्रेरित किया काफ़ी। इससे उनमें संघर्ष की प्रवृत्ति का विकास हुआ। और विवेकानंद, जो स्वामी विवेकानंद है, उन्होंने लिखा है कि भारत की एकमात्र आशा उसकी जनता है और ऊंचे वर्ग शारीरिक व नैतिक दृष्टि से मृतप्राय है। मतलब जनता को यहाँ पर सर्वश्रेष्ठ माना गया है, किसके द्वारा? स्वामी विवेकानंद के द्वारा। इससे जनता में काफ़ी उत्साह यहाँ पे उत्साह और जो संघर्ष उसका प्रसार हुआ। और अरविंदो घोष ने भी कहा है कि स्वतंत्रता हमारे जीवन का परम उद्देश्य है, जिसकी प्राप्ति हेतु हम आत्म बलिदान दे सकते हैं। तो ये अरविंदो घोष के द्वारा कहा गया। तो ये देखिए आत्मसम्मान और आत्म बलिदान का काफ़ी प्रसार हुआ, इससे उग्रवादियों का यहाँ पर उद्भव देखने को मिलता है। इसके अलावा अकाल व प्लेग की अगर बात करें तो अकाल व प्लेग यहाँ पे अठारह सौ चौरानवे से लेकर अठारह सौ अंठानवे तक, इस बीच में क्या हुआ था? इस बीच में बहुत भयंकर अकाल पड़ा था, उससे एक प्रकार से बीमारी उपजी थी जिसका नाम है क्या? प्लेग। और प्लेग को दूर करने हेतु सरकारी अधिकारियों ने कोई गंभीर प्रयास यहाँ पे नहीं किए। ठीक है, जो प्लेग उत्पन्न हुआ था उसके लिए काफ़ी मतलब यहाँ पे प्रयास नहीं किया गया जो अधिकारी थे। प्रतिक्रिया स्वरूप दामोदर हरि चापेकर ने पूना के प्लेग कमिश्नर जो रैंड तथा उसके सहायक लेफ्टिनेंट एम हर्स्ट की हत्या कर दी। किसने करी थी? दामोदर हरि चापेकर ने। ठीक है, तो ये हम देख सकते हैं दामोदर हरि चापेकर के द्वारा ये काम किया गया। पूना के जो प्लेग कमिश्नर है और लेफ्टिनेंट जो सहायक थे उनकी हत्या कर दी गई और दामोदर को यहाँ पे क्या कर दी गई? फांसी दे दी गई। इसके फलस्वरूप यहाँ पे अंग्रेजों के द्वारा, अंग्रेजी गवर्नमेंट के द्वारा फांसी दे दी गई और एक प्रकार से उसे भड़काने का आरोप बाल गंगाधर तिलक को लगाया गया और बाल गंगाधर तिलक को यहाँ पे अठारह माह की कैद हो गई, जैसे कि हमने ऊपर बात की थी। तो इससे भारतीय जनता में ब्रिटिश सरकार के प्रति काफ़ी आक्रोश उत्पन्न हो गया और उग्रवादी नीति के सिद्धांतों को यहाँ पे, मतलब जो उदारवादी नीति है, उदारवादी नीति के सिद्धांतों को तोड़ा जाने लगा और उग्रवादियों को यहाँ पर उदय देखने को मिलता है। तो ये सारे कारण हमने देख लिए। देख सकते हैं आप, देखिए हमने मुख्य रूप से छह कारण यहाँ पर जाने हैं किसके, उग्रवादियों के उदय में, ठीक है, उन्नीस सौ पाँच के पश्चात। इसके बाद हम देख लेते हैं इनका उद्देश्य क्या था। तो उद्देश्य की अगर बात करें हम यहाँ पे देखिए, उग्रवादियों का प्रमुख उद्देश्य ब्रिटिश शासन को समाप्त करना था। जैसे कि हम बात करें ऊपर वाले जो व्यक्ति थे, जो उदारवादी थे, उनके द्वारा क्या कहा गया कि ब्रिटिश शासन के अंतर्गत स्वराज की प्राप्ति, परंतु इनका जो उद्देश्य था ब्रिटिश शासन को उखाड़ फेंकना, यानी कि समाप्त करना इनका मुख्य उद्देश्य था। और समाप्त करने के पश्चात इनको जो है स्वराज की प्राप्ति चाहिए थी, स्वराज या स्वाधीनता की प्राप्ति इनको चाहिए थी, मतलब ऊपर वाले से काफ़ी अलग इनका जो है उद्देश्य मान सकते हैं हम, ठीक है। ब्रिटिश शासन को यहाँ पर समाप्त करना इनका मुख्य उद्देश्य था, उसके बाद स्वराज की इनकी प्राप्ति इनका मुख्य उद्देश्य था। फिर विचारधारा की अगर बात करें तो यहाँ देख सकते हैं हम, देखिए इनकी विचारधारा क्या थी। उग्रवादी जो थे विदेशी शासन से काफ़ी घृणा करते थे, ठीक है, घृणा या फिर हम बोल सकते हैं तीव्र एवं उग्र परिवर्तन ये चाहते थे, मतलब क्रमिक सुधार एक प्रकार से इनका इनका उद्देश्य नहीं था, उग्र परिवर्तन ये चाहते थे, उग्र परिवर्तन पर विश्वास रखते थे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ इनकी एक प्रकार से विचारधारा थी। परिणाम स्वरूप उन्होंने विरोध हेतु काफ़ी हिंसात्मक प्रयोग किया, हिंसात्मक उनकी कार्य पद्धति मतलब एक प्रकार से उनकी विचारधारा थी। और अभी हमने बात की है आत्म बलिदान की, तो आत्म बलिदान का भी इनके द्वारा मतलब आत्म बलिदान पे ये विश्वास रखते थे जो उग्रवादी नेता थे। उन्हें जनता की क्षमता पर काफ़ी विश्वास था, जबकि उदारवादियों को जनता की क्षमता पर मतलब जनता जनता की जो क्षमता है उससे वो अपरिचित थे। तथा जो उग्रवादी है वो मानते थे कि जनता की जो सीधी कार्रवाई है वो ही एक प्रकार से उससे ही परिवर्तन संभव है, तो ये सीधी कार्रवाई पे विश्वास रखते थे जनता की। तो हमने देखे, ये देखिए विचारधारा इनकी काफ़ी घृणा करते थे, तीव्र एवं उग्र परिवर्तन ये चाहते थे, हिंसात्मक और आत्मबलिदान पे विश्वास रखते थे और जनता की सीधी कार्रवाई से ही स्वतंत्रता मिलेगी, इस प्रकार से इनकी विचारधारा थी। अब बात कर लेते हैं कार्य पद्धति की। तो कार्य पद्धति के अंतर्गत हम देख सकते हैं ये एक प्रकार से जो उदारवादी थे, उदारवादियों की जो नीति थी उसके विरोध में थे, यानी कि इनका एक प्रकार से जो प्रार्थना, प्रतिवेदन तथा स्मरण है उसको राजनीति को एक प्रकार से राजनीतिक भिक्षावृत्ति की इनकी संज्ञा दी गई है। तो इस पर विश्वास करते थे कि नहीं करते थे। एक प्रकार से इनका जो उद्देश्य था विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार, विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार। अब विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार होगा तो सिंपल सी बात उनका व्यापारिक जो है व्यापार प्रभावित होगा, तो एक प्रकार से बहिष्कार किया जाता था इनके द्वारा। और स्वदेशी वस्तुओं का प्रयोग इनके द्वारा इनकी प्रेरणा दी जाती थी लोगों को, स्वदेशी वस्तुओं का प्रयोग उसके लिए प्रेरित किया जाता था। निष्क्रिय प्रतिरोध जैसे सभी तरीकों का इनके द्वारा यूज़ किया जाता था। तो ये एक प्रकार से इनकी जो है अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए इस प्रकार से इनकी कार्य पद्धति हुआ करती थी। इनकी कुछ सीमाएं हैं, आलोचना की गई है तो उनको हम बात कर लेते हैं। मुख्य रूप से तीन है। जैसे कि जो उग्रवादी नेता थे उसमें मध्यम वर्ग का प्रतिनिधित्व, मतलब मध्यम वर्ग का प्रतिनिधित्व करते थे, अतः वे एक प्रकार से देखें तो कोई वास्तविक जन आंदोलन लाने में एक प्रकार से असफल रहे। मतलब इनके द्वारा भी सफलता मिली क्या, आ, जो वास्तविक सफलता हम बोल सकते हैं तो वो नहीं मिली, एक प्रकार से ये बोला जा रहा है। तो ये ये कमी एक रूप में देखने को मिलती है हमको पहली। दूसरी चीज़, उग्रवादियों ने धार्मिक प्रतीकों पर बल दिया, यानी कि धार्मिक रूप से, जबकि उदारवादी लोगों के द्वारा इस प्रकार से कोई काम नहीं किया गया था। तो यहाँ पे जो है धार्मिक रूप से जो प्रतीक थे उनको बल दिया गया, जिससे सांप्रदायिकता का जो है प्रसार हुआ। सांप्रदायिक मतलब धर्म जो है, जैसे अलग अलग धर्म के लोग जो है एक प्रकार से सांप्रदायिकता का जो है प्रसार यहाँ पे देखने को मिलता है। और इसके अलावा एक और का जो है कमी हमको देखने को मिलती है, राष्ट्रीय आंदोलन एक प्रकार से कमज़ोर पड़ गया, मतलब जो उग्रवादी एवं जो उदारवादी उनके मध्य वैचारिक संघर्ष थे, साथ में उन दोनों के संघर्ष के फलस्वरूप राष्ट्रीय आंदोलन कमज़ोर पड़ गया। 1907 में ये परिणाम हमको देखने को मिलता है कि जो सूरत अधिवेशन होता है, जिसको हम पढ़ेंगे आगे, सूरत अधिवेशन में हमको कांग्रेस के दो भाग देखने को मिलते हैं, यानी कि कांग्रेस का विभाजन हो जाता है उदारवादी और उग्रवादी के रूप में, ठीक है। तो इससे राष्ट्रीय आंदोलन में काफ़ी रुकावट देखने को मिलती है। तो हमने देख ली ये कुछ सीमाएं थी, कमियां थी किसकी, उग्रवादियों की। अब बात कर लेते हैं कुछ आ, कमियां थी तो सिंपल सी बात है कुछ उपलब्धियां भी होगी। तो उपलब्धियों के अंतर्गत हम देख लेते हैं मुख्य रूप से यहाँ हमको तीन उपलब्धियां देखने को मिलेगी। जैसे कि सबसे पहले अगर बात करें तो उग्रवादियों ने कांग्रेस के सामाजिक आधार का विस्तार किया, मतलब इनके प्रभाव से विद्यार्थी, युवा तथा महिलाएं भी राष्ट्रीय आंदोलन से जुड़ गई। तो विभिन्न वर्गों का यहाँ पर सहयोग यहाँ पर देने दिया जाने लगा राष्ट्रीय आंदोलन में, ठीक है। तो एक ये उपलब्धि देखने को मिलती है। फिर गांधीवादी कार्यक्रम का आधार ये बने, मतलब जो उग्रवादी थे उन्होंने विरोध हेतु क्या क्या किया, बहिष्कार किया विदेशी वस्तुओं का, स्वदेशी जो वस्तुएं थी उनको उपयोग उपयोग के बल भी मतलब जो स्वदेशी वस्तु थी उसके उपयोग के लिए यहाँ पे लोगों को प्रेरित किया, निष्क्रिय प्रतिरोध किया, जुलूस, हड़ताल, राष्ट्रीय शिक्षा, ग्रामीण उत्थान, स्वावलंबन, सृजनात्मक कार्य, सभी तरीकों को यहाँ पे अपनाया, जिससे जो गांधी मतलब गांधी जी आते हैं तो गांधीवादी जो कार्यक्रम थे उसके लिए एक प्रकार से आधार निर्मित हो जाता है इन सभी के कारण। तो यहाँ पे उपलब्धि के रूप में देख सकते हैं हम। फिर उग्रवादियों ने ही सर्वप्रथम स्वराज की मांग की थी, ठीक है। और आगे अगर बात करें हम उन्नीस सौ उनतीस की, तो उन्नीस सौ उनतीस में है कांग्रेस की जो मांग है उन्नीस सौ उनतीस तक बनी रही, ठीक है। तो ये कुछ उपलब्धियाँ थी, मतलब कमियाँ भी देख ली, कुछ उपलब्धियाँ भी देख ली। अब हम बात कर लेते हैं मूल्यांकन। मूल्यांकन मतलब जो निष्कर्ष हम बोल सकते हैं या फिर हम समीक्षा बोल सकते हैं। तो यहाँ पे फिर से हम बात कर लेते हैं आलोचकों की। तो आलोचक तो हर जगह रहेंगे, ठीक है। तो आलोचकों के अनुसार अगर देखें तो उग्रवादियों को अधिक सफलता नहीं मिली इनके द्वारा कहा गया है। और उन्होंने मुख्य रूप से जो बंगाल विभाजन है उसका विरोध किया था, परंतु बंगाल विभाजन को टाल सके क्या? नहीं टाल सके। तो एक प्रकार से असफलता यहाँ पे बोल सकते हैं आलोचकों के अनुसार। साथ ही इनके द्वारा जो अपनाया गया जो धार्मिक तरीके थे उससे क्या मिला, संप्रदायवाद को बढ़ावा मिला। अतः हम बोल सकते हैं कि जो भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन था उसमें इनका कोई एक प्रकार से देखें महत्व नहीं है। अब इन सभी जो कारण है इसके अलावा हम अगर बोल दें कि असफल माना गया तो ऐसा हम नहीं बोल सकते, परंतु हम गहराई से अगर पर्यवेक्षण करें तो हमको ज्ञात होता है कि उग्रवादियों ने ही कांग्रेस के जो युवा वर्ग थे उनको साथ में जोड़ा। तो युवा वर्गों का यहाँ पर सहयोग देखने को मिलता है, किसके कारण? कांग्रेस के कारण ही। भविष्य के जो गांधीवादी आंदोलन है उसकी पृष्ठभूमि तैयार इसके द्वारा की गई, जैसे उपलब्धियों के अंतर्गत हमने देखें, तथा जो राष्ट्रीय आंदोलन थे उनको द्वितीय चरण में नेतृत्व प्रदान किया। और इस रूप में उग्रवादी आंदोलन का एक प्रकार से देखें तो उग्रवादी आंदोलन का भारत की स्वतंत्रता में विशेष महत्व देखने को मिलता है। तो ये सारी चीज़ हमने देखे, मतलब जो राष्ट्रवाद था, राष्ट्रवाद के बाद हमने देखे हैं राष्ट्रवाद के कारण, मतलब राष्ट्रवाद का उदय क्यों हुआ। इसके अलावा देखें हम तो जो उदारवादी चरण था, उदारवादी चरण शुरुआत के 20 वर्षों में हमको देखने को मिलता है, ठीक है। और उसके बाद हमने देखे हैं उग्रवादी चरण, तो उग्रवादी चरण हमारा सारी चीज़ें यहाँ पे कंप्लीट हो गई है। अब इसके बाद हम यहाँ पे देखने वाले हैं एक और चीज़, जैसे कि बात करें हम यहाँ पे बंगाल विभाजन की, तो हम अभी हमने बात की थी 1905 में जो लॉर्ड कर्जन है, लॉर्ड कर्जन के द्वारा यहाँ पे बंगाल का विभाजन कर दिया जाता है और उसी के फलस्वरूप यहाँ पे जो स्‍वदेशी आंदोलन है उसका भी यहाँ पे क्या होता है, शुरुआत होती है। सारी चीज़ों के बारे में हम यहाँ पे देखेंगे विस्तार से। चलिए देख लेते हैं बंगाल विभाजन एवं स्‍वदेशी आंदोलन के बारे में। तो यहाँ देखिए जो कर्जन था, कर्जन, लॉर्ड कर्जन जो वायसराय था, उसने क्या किया, 20 जुलाई 1905 को, 20 जुलाई 1905 को क्या हुआ, बंगाल को दो हिस्सों में विभाजित कर दिया, ठीक है। तो हम देखेंगे अलग अलग हिस्से उसके। एक हिस्से में पूर्वी बंगाल व असम, यहाँ हम देखिए ये भारत का नक्शा है, ठीक है। तो ये भारत का नक्शा, बंगाल आपको कहाँ देखने को मिलेगा, ये वाले भाग में देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ देखिए जो लॉर्ड कर्जन है उसने एक हिस्से की अगर बात करें तो पूर्वी बंगाल व असम को एक दूसरे, मतलब एक प्रकार से जो असम वाला भाग था, पहले यहाँ देख सकते हैं हम, देखिए ये इतना वाला भाग, ठीक है, ये अलग कलर कर लेते हैं हम इसका, ये वाला भाग को यहाँ पे अलग कर दिया, मतलब जो बांग्लादेश है वो पूर्वी बंगाल के नाम से जाना जाता था, ठीक है। इसके अलावा पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल ये वाला भाग हो गया, ठीक है, पश्चिम बंगाल साथ में बिहार हम देख सकते हैं, उसके बाद हम देख सकते हैं उड़ीसा, ठीक है, ये बिहार झारखंड एक ही था पहले। तो ये सारी चीज़ मतलब एक भाग ये हो गया और एक भाग ये हो गया, ठीक है। ये दो भागों में बांट दिया गया किसके द्वारा, लॉर्ड कर्जन के द्वारा। अब बांटा क्यों, उसके कारण हम देखेंगे, तो अलग-अलग कारण हमको देखने को मिलते हैं, ठीक है। और उसका फ़ायदा ब्रिटिश गवर्नमेंट को कैसे हुआ, सारी चीज़ हम देखेंगे यहाँ पे। तो ये दो भागों में लॉर्ड कर्जन के द्वारा बांट दिया गया। इस विभाजन के विरोध स्वरूप स्‍वदेशी आंदोलन की यहाँ पर शुरुआत देखने को मिलती है हमको भारत के अंतर्गत। चलिए कारण देख लेते हैं, ये जो बंगाल विभाजन हुआ था उसके कारण। तो दो कारण देखने को मिलते हैं, एक तो मिलता है कर्जन यानी लॉर्ड कर्जन के मत के अनुसार, एक मिलता है वास्तविक कारण। तो लॉर्ड कर्जन के मत के अनुसार क्या था, आ, मतलब एक प्रकार से भारतीयों को बुद्ध बनाने का काम इसके द्वारा किया गया था। तो जैसे जो तत्कालिक गवर्नर जनरल था लॉर्ड कर्जन, तो इसी के अनुसार देख सकते हैं जो अविभाजित भारत था, मतलब इसके द्वारा बोला गया है कि अगर देखिए हम इतना क्षेत्र है, जैसे मान लीजिए ये पूरा क्षेत्र मैं बोल देता हूँ, जैसे इतना क्षेत्र है, ये पूरा बंगाल के नाम से जाना जाता है, ठीक है, ये क्षेत्र इतना बड़ा बंगाल, ठीक है। अब इतने बड़े क्षेत्र की अगर बात करें तो काफ़ी विस्तृत हमको देखने को मिलता है। ये किसके द्वारा कहा गया है? कर्जन के द्वारा। तो अविभाजित जो बंगाल था जिसमें कि सारे क्षेत्र सम्मिलित थे, जैसे बिहार, उड़ीसा, सभी क्षेत्र शामिल थे, तो काफ़ी विस्तृत था ये। और अकेला जो लेफ्टिनेंट गवर्नर था वहाँ का, उस प्रशासन को भली भांति नहीं चला सकता, मतलब एक लेफ्टिनेंट गवर्नर के अंतर्गत इतना बड़ा प्रशासन को चला पाना असंभव है। इसे मुस्लिम बहुल जो पूर्वी बंगाल था उसके जिलों को प्राय मतलब वहाँ उपेक्षा होती थी, इसलिए प्रशासनिक सुविधाओं को ध्यान में रखते हुए क्या काम किया गया था, बंगाल का विभाजन किया गया था। ये मत हुआ किसका, कर्जन का। हालांकि ये सही नहीं है, परंतु हम देखते हैं वास्तविक कारण। तो वास्तविक कारण क्या थे, तो इसका मुख्य उद्देश्य क्या था? हाँ, जो बंगाल विभाजन उसका मुख्य उद्देश्य था बंगाल में जो बंगाली आबादी थी उसको कम करना, और कम करने के पश्चात क्या करना, उनको अल्पसंख्यक बनाना इसका मुख्य उद्देश्य था। परिणाम स्वरूप देखें तो देखिए मतलब मुख्य रूप से हम देख सकते हैं जो बंगाल था, बंगाल एक प्रकार से राष्ट्रवाद का प्रमुख केंद्र माना जाता था। अतः बंगाल को विभाजित कर राष्ट्रवाद को कमजोर करना इसका मुख्य कारण हम देख सकते हैं, यानी वास्तविक कारण के रूप में यह जाना जाता है। तो ये दोनों कारण हमने देखे हैं, दोनों कारण आप देख सकते हैं, ठीक है, और इनको लिखने में उपयोग कर सकते हैं अपने अनुसार, ठीक। इसके अलावा प्रतिक्रिया की अगर बात करें तो यहाँ देखिए राष्ट्रवादियों ने बंगाल विभाजन के वास्तविक कारण को समझा, ठीक है, वास्तविक कारण को समझ गए वो, और इसे राष्ट्रवाद के विरुद्ध चुनौती के रूप में इन्होंने देखा। एक प्रतिक्रिया देखने को मिलती है हमको। दूसरी चीज़, विभाजन के विरोध में यहाँ पर स्‍वदेशी आंदोलन की शुरुआत देखने को मिलती है। और तीसरी चीज़ हमको उग्रवादी राष्ट्रीयता का उद्भव देखने को मिलता है, क्योंकि आपको पता होगा 1905 के पश्चात जितना भी भाग हमको देखते हैं वो आता है उग्रवादियों का चरण, ठीक है, उग्रवादी, क्योंकि यहाँ पर उदारवादियों का जो काल है वो समाप्त हो जाता है शुरुआत के 20 वर्ष। तो ये तीन प्रतिक्रिया हमको देखने को मिलती है बंगाल विभाजन के फलस्वरूप। फिर देखें हम इसी के अंतर्गत स्‍वदेशी आंदोलन हुआ था। तो स्‍वदेशी आंदोलन की अगर बात करें तो इसकी जो शुरुआत हुई थी स्‍वदेशी आंदोलन की, तो ये हुई थी सात अगस्त को। सात अगस्त को हमको शुरुआत देखने को मिलती है कब, 1905 में। किसकी, स्‍वदेशी आंदोलन की। और कलकत्ता के टाउन हॉल से इसकी शुरुआत हुई थी, या आप ये भी लिख सकते हैं, कलकत्ता से इसकी शुरुआत हुई थी। हालांकि बंगाल हम बोल सकते हैं। ऐतिहासिक बैठक में हुई थी। और स्‍वदेशी आंदोलन से जुड़े कुछ महत्वपूर्ण नेता की बात करें तो कुछ महत्वपूर्ण नेता थे, जैसे कि सुरेंद्रनाथ बनर्जी, सुरेंद्रनाथ बनर्जी यहाँ पे मुख्य थे, कृष्ण कुमार मित्र थे, पृथ्वी चंद्र राय, तिलक, अरविंदो घोष, बिपिन चंद्र पाल, लाला लाजपत राय, ये कुछ प्रमुख नेता थे किसमें, स्‍वदेशी आंदोलन में। जैसे उग्रवादी नेता को ही हम एक प्रकार से अगर बोलें तो उनको भी हम यहाँ पे शामिल कर सकते हैं, क्योंकि उसी के चरण में तो ये काम हो रहा है, ठीक है। तो इसके अंतर्गत हम देख सकते हैं, देखिए मुख्य चीज़ों पे हम बात करेंगे, जैसे स्‍वदेशी आंदोलन के कुछ कार्यक्रम थे, कार्य पद्धति क्या थी, प्रसार कैसे हुआ, उसका विभिन्न वर्गों की भूमिका क्या रही, स्‍वदेशी आंदोलन का अंत और प्रभाव और निष्कर्ष, ये सारी चीज़ें हम यहाँ पे विस्तार से देखेंगे। चलिए सबसे पहले बात करते हैं कार्यक्रम की। तो कार्यक्रम के अंतर्गत मुख्य रूप से क्या हुआ, देखिए हम देख सकते हैं जो विदेशी चीज़ें थी उसका बहिष्कार किया गया। विदेशी चीज़ें कौन कौन सी थी, तो विदेशी के अंतर्गत हम देख सकते हैं जैसे आ, कुछ वस्तुएं थी विदेशी, ठीक है। उसके अलावा जो सरकारी स्कूल थे वो भी विदेशियों के द्वारा खोले गए थे, सरकारी स्कूल। इसके अलावा हम देखें तो अदालत यानी कि न्यायालय वगैरह हम बोल सकते हैं, और कुछ नौकरियों की बात कर लेते हैं। तो देखिए वस्तुएं, विदेशी वस्तुएं, नौकरी, अदालत, सरकारी स्कूल और कुछ उपाधियां भी विदेशियों के द्वारा दी गई थी भारतीयों को। तो इन सभी चीज़ों का यहाँ पे बहिष्कार करने का यहाँ पे मतलब जो एक प्रकार से देखें कार्यक्रम के अंतर्गत हम शामिल कर सकते हैं कि सभी चीज़ों का यहाँ पे बहिष्कार किया गया। दूसरी चीज़ हड़ताल करना। हड़ताल करके एक प्रकार से जो प्रशासन है, प्रशासन मतलब ब्रिटिश शासन, ब्रिटिश शासन को कमज़ोर करना या उसको पंगु करना, इनका प्रमुख यहाँ पे कार्यक्रम के रूप में देखा जाता है। उसके अलावा महिलाओं के द्वारा विदेशी दुकानों पर धरना दिया गया। मुख्य रूप से महिलाओं की यहाँ पे भूमिका देखने को मिलती है। जो विदेशी दुकान हुआ करती थी उस पर यहाँ पे क्या दिया गया, धरना दिया गया, ठीक है, महिलाओं के द्वारा। कुछ सामाजिक कुरीतियाँ थी, जैसे कि सामाजिक कुरीतियों की अगर बात करें तो मुख्य रूप से हम देख सकते हैं बाल विवाह। इसके अलावा अगर देखें दहेज, या फिर हम देख सकते हैं शराब, इन सभी चीज़ों का यहाँ पे विरोध किया गया, सामाजिक कुरीतियों के रूप में हम देख सकते हैं, ठीक है। और आत्मनिर्भरता की अगर बात करें तो आत्मनिर्भरता हेतु इन्होंने काफ़ी चीज़ें की, जैसे कि स्वदेशी शिक्षा के लिए यहाँ पे व्यवस्था की स्कूलों की, उसके अलावा स्वदेशी कुछ उद्योग खोले गए, कला तथा विज्ञान को यहाँ पे प्रोत्साहन दिया गया। तो ये सारी चीज़ हमको देखने को मिलती है कार्यक्रम के तौर पर, ठीक है। तो ये हम देख सकते हैं जो स्‍वदेशी आंदोलन था उसके अंतर्गत ये कार्यक्रम थे, यानी विभिन्न प्रकार की वस्तुओं का बहिष्कार किया गया, हड़ताल दिया, हड़ताल किया गया, प्रशासन को पंगु बनाना मुख्य उद्देश्य था, धरना किया गया महिलाओं के द्वारा दुकानों के सामने, बाल विवाह, दहेज प्रथा जैसी सामाजिक कुरीतियों का यहाँ पे विरोध किया गया और आत्मनिर्भरता हेतु इन्होंने काफ़ी स्कूल मतलब शिक्षण संस्थान, उद्योग, कला एवं विज्ञान, इन सभी चीज़ों के यहाँ पे प्रोत्साहन मिला। अब बात कर लेते हैं कार्य पद्धति की। तो इनके द्वारा कार्य पद्धति जो अपनाई गई थी वो हम देख लेते हैं। जैसे इनके द्वारा एक प्रकार से सभाओं का आयोजन किया गया, इसके अलावा नारे लगाए गए, तो नारे हम बोल सकते हैं वंदे मातरम, आमार सोनार बांग्ला, एकला चलो रे, ये सभी जो हम नारे हम देख सकते हैं। इसके अंतर्गत बहुत सारे नारे यहाँ पे प्रयोग किए गए। कुछ हम देख सकते हैं परंपरागत जो त्यौहार थे, साथ में मेला वगैरह। इसके अलावा हम देख सकते हैं कुछ लोक परंपराएं थी, कुछ लोक संगीत थे। इसके अलावा हम देख सकते हैं जैसे लोक नाट्य और कुछ धार्मिक उत्सव थे। तो धार्मिक उत्सव के अंतर्गत हमको देखने को मिलता है मुख्य रूप से जैसे गणेश उत्सव, शिवाजी जयंती, ये सभी चीज़ हमको देखने को मिलती है धार्मिक उत्सव के अंतर्गत। तो इन सभी के माध्यम से यहाँ पर स्‍वदेशी आंदोलन का प्रचार प्रसार किया गया। तो ये जो धार्मिक उत्सव थे ये किसके द्वारा शुरू किए गए थे? ये शुरू किए गए थे तिलक के द्वारा, लोकमान्य तिलक, बाल गंगाधर लोकमान्य तिलक के द्वारा ये धार्मिक उत्सव शुरू किए गए थे। ठीक है, तो ये सारी चीज़ हमने देखे कार्य पद्धति के अंतर्गत। फिर हम देख लेते हैं प्रसार की। तो प्रसार हम देख सकते हैं मतलब किस किस जगह से कैसे कैसे ये प्रसार इसका हुआ, फिर बाद में हम इसके आगे के जो चीज़ें हैं वो देखेंगे। तो सबसे पहले अगर बात करें हम यहाँ पे जो स्‍वदेशी आंदोलन था उसका प्रसार अगर देखें तो ब्रिटिश सरकार के द्वारा यहाँ पे सोलह अक्टूबर उन्नीस सौ पाँच को क्या कर दिया गया था, बंगाल को दो भागों में बांट दिया गया था। बंगाल को दो भागों में यहाँ पे बांट दिया गया था। ठीक है, तो इसी के फलस्वरूप अगर देखें तो उसी दिन बंगाल में जो है शोक, बंगाल में शोक दिवस के रूप में इसको मनाया गया। साथ में जो एक दूसरे मतलब जो लोग थे उन्होंने एक दूसरे को राखी बांधी और एकता को प्रदर्शित किया। इसके अलावा देखें तो स्‍वदेशी आंदोलन का जो नेतृत्व है बंगाल में किस किस ने किया, नेतृत्व जो है मतलब अलग अलग क्षेत्र में हुआ था। हालांकि देखिए बंगाल विभाजन हुआ था, परंतु पूरे भारत में हम देख सकते हैं इसका नेतृत्व देख सकते हैं। जैसे बंगाल की अगर बात करें तो बंगाल में जो नेतृत्व है वो किसके द्वारा किया गया था, वो किया गया था अरविंदो घोष के द्वारा। ठीक है, और एक और व्यक्ति थे इनके साथ में, सुरेंद्र नाथ बनर्जी, सुरेंद्र नाथ बनर्जी ये इनके साथ में शामिल थे। मुंबई व पुणे की अगर बात करें यहाँ पे तो यहाँ पे तिलक, बाल गंगाधर तिलक के द्वारा यहाँ पे एक प्रकार से नेतृत्व किया गया इस स्‍वदेशी आंदोलन का। पंजाब और उत्तर प्रदेश की अगर बात करें तो यहाँ पे जो है अजीत सिंह और लाला लाजपत राय, इन दोनों के द्वारा यहाँ पे क्या किया गया, नेतृत्व किया गया। दिल्ली की अगर बात करें तो दिल्ली में सैयद हैदर रज़ा के द्वारा यहाँ पे नेतृत्व किया गया। और मद्रास प्रेसिडेंसी की अगर बात करें तो यहाँ पे एक व्यक्ति थे जिनका नाम था चिदम्बरम पिल्ले, इनके द्वारा नेतृत्व किया गया। तो अलग अलग क्षेत्र में हम देख सकते हैं, देखिए सभी क्षेत्र में इसका प्रसार हुआ और इस प्रकार स्वदेशी आंदोलन बंगाल से प्रारंभ हुआ और देखें शीघ्र ही इसका जो है प्रसार संपूर्ण भारत में हो गया। ठीक है, धीरे धीरे हम देख सकते हैं अलग अलग क्षेत्र और विभिन्न वर्गों की यहाँ हमको भूमिका देखने को मिलती है। तो कौन कौन से वर्गों की यहाँ पे भूमिका देखने को मिलती है, जैसे कि स्वदेशी आंदोलन जो था उसमें हम देख सकते हैं विद्यार्थियों को इसमें काफ़ी सहयोग देखने को मिला, विद्यार्थियों का साथ में महिलाओं का सहयोग देखने को मिला। इसके अलावा देखें तो देखिए अन्य बहुत से वर्गों के द्वारा इसमें जो है सहयोग प्रदान किया गया, परंतु अगर देखें तो इस आंदोलन में जो मुसलमान कृषक थे उनकी सहभागिता हमको देखने को नहीं मिलती है। तो ये भी आप ध्यान में रख सकते हैं, जो मुसलमान कृषक थे उनकी सहभागिता देखने को नहीं मिलती, यानी कि उनकी कोई भूमिका यहाँ पर नहीं देखने को मिलती। फिर स्वदेशी आंदोलन का अंत हो गया तो वो हम देख सकते हैं उसके कुछ कारण थे, यानी कि 1905 में शुरू हुआ था परंतु 1908 आते आते तक जो है ये कमज़ोर पड़ गया और इसके कुछ कारण थे, जैसे कि इसके अंतर्गत जो भी नेता थे, मतलब जो ब्रिटिश सरकार थी उनके द्वारा यहाँ पर कठोर दमन चक्र चलाया गया और जो नेता इसमें शामिल थे उनको यहाँ पे जेल में डाल दिया गया। ठीक है, तो इससे आंदोलन ढीला पड़ गया। साथ में हम देख सकते हैं आंदोलन से जुड़े जो महत्वपूर्ण नेता थे, जैसे कि अरविंदो घोष की अगर बात करें, बिपिन चंद्र पाल की बात करें, तो इन्होंने राजनीति से संन्यास ले लिया था, तो इसके कारण भी आंदोलन जो है काफ़ी यहाँ पे कमज़ोर पड़ गया। फिर अगर बात करें 1907 की, तो 1907 में आपको पता है, अभी हमने बात किए थे, कांग्रेस का विभाजन हो जाता है, कांग्रेस दो भागों में बढ़ जाती है, तो आंदोलन पर एक प्रकार से नकारात्मक प्रभाव देखने को मिलता है। फिर स्वदेशी आंदोलन के एक प्रकार से देखें, स्वदेशी आंदोलन के पास में एक प्रकार से गांधीवादी आंदोलन के अनुरूप कोई प्रभावी संगठन व नेतृत्व नहीं था। जैसे गांधीवादी आंदोलन की अगर बात करें तो वहाँ पे मतलब एक प्रकार से संघर्ष विराम संघर्ष विराम की नीति अपनाई जाती थी। इस प्रकार से यहाँ कोई नेतृत्व और संगठन नहीं था, तो इसके कारण भी ये स्वदेशी आंदोलन काफ़ी कमज़ोर पड़ गया। फिर देखें तो यहाँ देखिए कोई जन आंदोलन लगातार यहाँ पे चल नहीं सकता। हाँ, मतलब लगातार अगर चल चलता, मतलब जैसे लगातार कोई आंदोलन चल रहा है तो लोगों की यहाँ पे जो शक्ति है, बल है, वो समाप्त हो जाता है और वो आगे के आंदोलन के लिए तैयार नहीं रहते। तो इसलिए गांधीवादी आंदोलन में क्या देखने को मिलता है हमको, आगे हम देखेंगे संघर्ष विराम संघर्ष विराम की नीति उनके द्वारा अपनाई जाती है। ठीक है, ताकि बीच में जो है अपनी शक्ति को संगठित कर सकें। जनता को आंदोलन में ऊर्जा प्राप्त करनी है तो कोई ठहराव की आवश्यकता होती है। मतलब यहाँ देखें तो जन आंदोलन लगातार नहीं चल सकता, ठहराव की आवश्यकता होती है, तो ऐसा कोई व्यवस्था नहीं थी। तो स्वदेशी आंदोलन के साथ भी ऐसा ही हुआ, मतलब यहाँ पे लगातार चलते रहा तो लोगों की जो ऊर्जा है वो क्षीण हो गई। तो ये सारी चीज़ हम देख सकते हैं, आंदोलन का जो अंत है वो क्यों हो गया वो हमने यहाँ पर कारण जाने हैं, ठीक है। अब देख लेते हैं हम इसके प्रभाव क्या हुए। मतलब दो प्रकार से प्रभाव देखने को मिलते हैं, एक तो मिलता है सकारात्मक और एक मिलता है नकारात्मक। तो सकारात्मक प्रभाव के अंतर्गत हम देख सकते हैं, देखिए पहले देखते हैं राष्ट्रवाद का प्रसार हो गया। तो जो स्‍वदेशी आंदोलन था उससे एक प्रकार से ये महत्वपूर्ण योगदान देखने को मिलता है राष्ट्रवाद के प्रसार में इसका। फिर इसके बाद आंदोलन के दौरान हमको स्वदेशी कुछ शिक्षा संस्थान, उद्योग, कला, साहित्य, विज्ञान आदि का विकास देखने को मिलता है। मतलब काफ़ी यहाँ पे स्वदेशी चीज़ों पर फोकस किया जाता है और अनेक स्वदेशी उद्योगों की स्थापना हुई। जैसे कि हम देख सकते हैं पीसी राय द्वारा स्थापित बंगाल केमिकल फैक्ट्री, तो ये ज़्यादा हमको लोड नहीं लेना, बाकी ये नॉलेज के लिए आप समझ सकते हैं। बंगाल केमिकल फैक्ट्री इसी के अंतर्गत स्थापित हुई। स्वदेशी एवं जो राष्ट्रीय शिक्षा संस्थानों की स्थापना हुई, जैसे कि बंगाल नेशनल कॉलेज, राष्ट्रीय शिक्षा परिषद, बंगाल इंस्टीट्यूट, ये सभी चीज़ों की यहाँ पे स्थापना हुई। इसके अलावा देखें तो स्वदेशी साहित्य में बांग्ला साहित्य का व्यापक विकास हुआ, जैसे कि रविन्द्रनाथ टैगोर, रजनीकांत सेन, दक्षिणा रंजन मित्र, इन सभी की महत्वपूर्ण भूमिका यहाँ पर रही। इसके अलावा हम देखें नेक्स्ट तो स्वराज की मांग यहाँ पर की गई, जो कि आगे चलकर हम देखें तो उन्नीस सौ उनतीस तक ये बनी रहती है, ठीक है। उन्नीस सौ उनतीस में कांग्रेस के द्वारा भी इसकी मांग जो है एक प्रकार से बनी रहती है। इसके अलावा नवीन कार्य पद्धति इनके सामने आई, यानी कि अलग अलग प्रकार की कार्य पद्धति, जैसे कि निष्क्रिय प्रतिरोध, असहयोग बहिष्कार, असहयोग बहिष्कार, समाज सुधार, इन सभी चीज़ों को इनके द्वारा अपनाया गया। तो एक प्रकार से नवीन कार्य पद्धति के यहाँ पर विकास हुआ और ये भविष्य के गांधीवादी आंदोलन की पृष्ठभूमि इसके द्वारा निर्मित कर दी गई। किसने? स्‍वदेशी आंदोलन ने। फिर कुछ देख लेते हैं, कुछ कमियां यानी कि नकारात्मक या कुछ हानि इसकी बोल सकते हैं। आंदोलन के दौरान अपनाए गए जो धार्मिक प्रतीक प्रतीक थे उनमें नारे, एक प्रकार से जो नारे और जो प्रतीक का प्रयोग किया गया उससे एक प्रकार से सांप्रदायिकता का जन्म हमको देखने को मिलता है, ठीक है। अलग अलग धर्मों के जो नारे लगाए गए थे। आंदोलन के दौरान उदारवादी व उग्रवादी विवाद के परिणाम स्वरूप देखें तो कांग्रेस का विभाजन हो जाता है उन्नीस सौ सात में, ये भी चीज़ इसकी नकारात्मक देखने को मिलती है। फिर इस आंदोलन में कृषक वर्ग की महत्वपूर्ण भूमिका नहीं रही, जैसे कि हमने बात करे थे मुस्लिम कृषकों की सहभागिता इसमें नहीं रहती, तो ये सारी चीज़ हमने यहाँ पे देखे हैं। अब बात कर लेते हैं निष्कर्ष की। तो निष्कर्ष के अंतर्गत हम अगर प्रथम रूप में देखें तो प्रथम रूप में देखें तो जो आंदोलन है वो असफल रहा, क्योंकि यह आंदोलन कैसा था, बंगाल विभाजन के मुद्दे पर शुरू हुआ था, परंतु बंगाल विभाजन वो रोक सके क्या, नहीं रोक सके, तो इस कारण इसको असफल बोला जा रहा है प्रथम दृष्टि से, ठीक है। परंतु अगर दूसरे पक्ष अगर देखें तो इसको असफल कहना कैसा है, गलत है, क्योंकि स्‍वदेशी आंदोलन ने संपूर्ण भारत में राष्ट्रीय चेतना का संचार किया और स्‍वदेशी आंदोलन जो उपनिवेशवाद था उसके विरुद्ध प्रथम सशक्त आंदोलन था, जिसने गांधीवादी जो आंदोलन था उसके लिए पृष्ठभूमि तैयार करी। तो हम पहली दृष्टि से इसको असफल बोल सकते हैं, परंतु हम अगर सूक्ष्म निरीक्षण देखें तो असफल कहना इसको गलत है। तो ये एक प्रकार से निष्कर्ष हमने देख लिए हैं। तो ये सारी चीज़ हमारी यहाँ पे कंप्लीट हो गई है। कौन सी, हमने चार चीज़ें पढ़ी। एक तो राष्ट्रवाद का उदय हमने देखे, उसके कारण देखें, उदारवादी चरण देखें, शुरुआत के 20 वर्ष कांग्रेस के, उसके बाद 1905 से देखें तो उग्रवादी चरण देखें, और बंगाल विभाजन और स्‍वदेशी आंदोलन हमने देखा है। अब इसके बाद हम देखेंगे क्रांतिकारी आंदोलन का प्रथम चरण।